Angular में fundamental building block of the Angular application is a component. तो कंपोनेंट होता क्या है उसको डिटेल में समझते हैं। तो दोस्तों, कोई मान लीजिए कि एक वेबसाइट है, वहाँ पे आप जाते हैं तो कई सारे सेक्शन मौजूद होते हैं। जैसे WorldGyan.com में एग्जांपल दिखाता हूँ, तो यहाँ पे हेडर है और कई सारे जो है ना सेक्शंस बने हुए हैं। यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि कई सारे सेक्शंस हैं, एक मिडल का पोर्शन है एंड हेडर्स हैं, नीचे जो है फुटर्स दिए गए हैं, राइट। तो यहाँ पे ना कुछ इस प्रकार से बहुत सारे सेक्शंस बने हुए हैं, राइट। Now अब हमने क्या किया कि एक सेक्शन बनाया, सपोज that एक हमारा ब्लॉक है और मैं उस ब्लॉक को रीयूज करना चाहता हूँ। अब ये जो ब्लॉक है मल्टीपल टाइम्स रीयूज हो सकता है, जिसमें हम कुछ डिटेल डालेंगे, जस्ट लाइक अ फंक्शन। ऐसे समझिए कि सपोज आपके पास एक फंक्शन है, फंक्शन में क्या करते हैं कि आप जो है कॉल करते हैं और रिक्वायर्ड आउटपुट आपको मिल जाता है, या फिर जो लाइंस ऑफ कोड आप एग्जीक्यूट करना चाहते हैं वो आप कर सकते हैं। तो फंक्शन को कॉल कितना बार भी आप कर सकते हैं, जितना बार कीजिएगा तो फंक्शन के अंदर लिखे हुए जितने भी आपके लॉजिक्स हैं वो एग्जीक्यूट होंगे। मतलब उस लॉजिक को बार बार नहीं लिखना पड़ेगा, एक बार लिखकर आप रीयूज कर सकते हैं। तो कंपोनेंट को जब आप बनाते हैं तो जो उसको रीयूज कर सकते हैं, बट फ़र्क इतना है कि ये जो है यूआई ब्लॉक है, मतलब जो ब्राउज़र में जो भी दिख रहा है, जो भी सेक्शन दिख रहे हैं, left side, right side, middle portion, header and form हो गया, ओके, एक बटन भी हो सकता है, एनीथिंग, कुछ भी, उस सबको एक कंपोनेंट बना सकते हैं और कंपोनेंट को रीयूज कर सकते हैं। तो Angular क्या बोलता है कि अगर किसी भी पोर्शन का अगर रीयूजेबिलिटी रीयूजेबिलिटी का चांसेस अगर है तो उसे हम कंपोनेंट बना देंगे। अब जैसे एक लॉगिन पेज हो गया तो लॉगिन पेज भी एक कंपोनेंट है, साइन अप पेज भी एक कंपोनेंट है। अब लॉगिन पेज का जो फीचर कहीं भी चाहिए हमको, समटाइम्स हमें क्या होता है ना, जब एक्सपायर हो जाता है लॉगिन तो रीडायरेक्ट कराने के बजाय हम कहीं पॉपअप में उस कंपोनेंट को ही ओपन कर देते हैं। तो पहले से बना हुआ है तो उसको रीयूज कर सकते हैं। उसी टाइप से फॉर्म है तो फॉर्म को मल्टीपल टाइम्स भी रीयूज कर सकते हैं मल्टीपल प्लेसेस पे। कोड को बार बार कॉपी पेस्ट नहीं करना पड़ेगा। मतलब ब्राउज़र में कोई भी सेक्शन आप देख रहे हैं उसको आप रीयूज कर सकते हैं। तो this is the advantage of component. और ये कंपोनेंट का कंसेप्ट केवल Angular में नहीं है, मोस्ट ऑफ द जो front end application and library हैं आज के डेट में, means modern front end and modern library and framework, वहाँ पे कंपोनेंट का कंसेप्ट देखने को मिलता है, because it's really very powerful. It ये जो है रीयूजेबिलिटी प्रोवाइड करता है और इसमें डेटा वगैरह इनकैप्सुलेटेड रहते हैं। मतलब कंपोनेंट के अंदर इसका एक अपना स्कोप है, कंपोनेंट के अंदर अपना स्कोप है, मतलब उसमें जो स्टाइल्स हैं, मीन्स उसमें सी एस एस भी लिखे हो सकते हैं, उसमें लॉजिक्स भी होते हैं, उसमें एच टी एम एल का पार्ट हो सकता है। ओके, उसमें logic I mean type script का कंटेंट, मीन्स Angular की बात करें तो टाइप स्क्रिप्ट रहता है जो कि उसमें लॉजिक्स लिख सकते हैं, उसके अकॉर्डिंग जो है पेज में रेंडरिंग होगा और चीज़ें दिखाई जाएंगी। ओके, उसको ज़्यादा डायनेमिक बना सकते हैं। तो अगर हम कंपोनेंट की बात करें तो अगर हम सपोज that app component जो कि बाय डिफ़ॉल्ट Angular के द्वारा प्रोवाइड किया जाता है, इस कंपोनेंट की बात करें तो यहाँ पे नोटिस कीजिएगा कि यहाँ पे एच टी एम एल है, सी एस एस है, ओके, और लॉजिकल पार्ट है। तो ये सब इनकैप्सुलेटेड होते हैं, मतलब एक कंपोनेंट में वो सब कुछ आ गया। अगर हम रीयूज करेंगे तो इन सारे फीचर्स को एक साथ यूज करेंगे, U I block, logics and C S S, everything. Now Angular में जो है ना data binding भी होता है। Angular क्या में क्या होता है, टू वे data binding होता है, जो कि सीमलेसली सिंक्रोनाइजेशन होता है बिटवीन कंपोनेंट एंड व्यू। अब इसका मतलब क्या है, सपोज that हमारा एच टी एम एल पेज है और यहाँ पे लॉजिक्स लिखे हुए हैं। सपोज that मैंने एक वेरिएबल बनाया और ये वेरिएबल का वैल्यू जो है अगर हम एच टी एम एल में दिखाना चाहें तो यहाँ पे दिखा सकते हैं। ओके, उसके लिए कुछ नहीं करना पड़ेगा, जस्ट उसका एक सिंटैक्स है, कर्ली ब्रेसेस के अंदर हम उस वेरिएबल का वैल्यू डाल देंगे। तो क्या होगा कि वेरिएबल का वैल्यू कभी भी चेंज होगा तो वो यूआई में भी रिफ्लेक्ट कर जाएगा। तो it's a two way data binding. तो ये बहुत ही कूल चीज़ है कि आप कोई भी वेरिएबल आप यूज कर रहे हैं एंड उस वेरिएबल के वैल्यू को जो है एच टी एम एल में यूज कर सकते हैं और उसका जब भी अपडेट होगा वैल्यू, उस वो अपडेटेड वैल्यू रेंडर हो जाएगा। कई बार जो है ना टू वे data binding ऐसे भी अचीव कर सकते हैं। सपोज that आपके पास एक फॉर्म है, सप, उस फॉर्म में यूज़र का यूज़र का नेम सपोज लीजिए, सपोज कर लीजिए, नेम आप प्रोवाइड करें, तो जैसे ही आप नेम प्रोवाइड करेंगे एट द सेम टाइम उसका वैल्यू कहीं और यू यू आई में रेंडर होगा। मतलब आप जैसे ही नेम डाले तो वो जाएगा पहले कंपोनेंट के पास, कंपोनेंट मीन्स टाइप स्क्रिप्ट के पास, वहाँ में वेरिएबल होंगे, वेरिएबल का वैल्यू चेंज हो जाएगा। वेरिएबल का वैल्यू तो चेंज होगा, उसके साथ साथ सेम वैल्यू रेंडर हो जाएगा यूआई में। तो कितना कूल चीज़ है two way data binding, it's really very powerful. हाँ, इसके डिसएडवांटेज भी हैं। डिसएडवांटेज मीन्स हर समय ये चेक करता रहेगा, कभी भी वेरिएबल का वैल्यू चेंज होगा वो जाकर एच टी एम एल में भी चेंज कर देगा।
तो यहाँ पे ना कुछ डिसएडवांटेज तो ज़रूर हैं, मतलब बहुत बड़े एप्लीकेशन में अगर ऐसा अगर बार बार अगर होने लगेगा तो कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस पे इशू होगा, क्योंकि कोई भी चीज़ होता है वो उसका एक कॉस्ट होता है। मतलब ये जो फीचर है कि आप वेरिएबल के वैल्यू को चेंज किए वो रेंडर हो जाएगा यूआई में भी, और कभी भी वेरिएबल का वैल्यू कोई लॉजिक के अकॉर्डिंग या कोई एक फंक्शन जो कि चेंज कर रहा है या कभी भी हो जा होता है तो वहाँ पर भी रेंडर हो जाएगा, तो हमेशा होते रहता है। ये हालांकि Angular प्रोवाइड करता है और इंटरनली Angular इस चीज़ों को मैनेज करता है, इसमें आपका कोई कंट्रोल नहीं है, it's a by default feature. हालांकि कंट्रोल आप कर सकते हैं, बाय डिफ़ॉल्ट फीचर है, बट इसको अगर रिस्ट्रिक्ट करना चाहते हैं तो हमारे पास एन जी जोन है और भी चीज़ें हैं जो कि आगे डिस्कस करेंगे। प्रोजेक्ट ऑप्टिमाइजेशन हम लोग करते हैं basically to improve performance, but small application के लिए, मीडियम एप्लीकेशन के लिए, और सपोज that कोई माइक्रो सर्विसेज वगैरह डेवलप कर रहे हैं तो वहाँ पे उतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं होता। हम लोग generally two way data binding, data binding वगैरह जो Angular का कंसेप्ट है वो हम लोग यूज करते हैं। It's really very powerful and जो स्टेट का जो मैनेजमेंट होता है ना बहुत सही होता है। अगर हम अदर लाइब्रेरी की बात करें और फ्रेमवर्क की बात करें तो वहाँ पे क्या होता है कि ये बाय डिफ़ॉल्ट नहीं होता, अपने आप नहीं होता, आपको करना पड़ता है, उसके लिए आपको स्पेशल कोड लिखने पड़ते हैं। बट यहाँ पे ये ऑटोमेटिकली होता है। ओके, ऑटोमेटिकली। तो this is a data binding. तो Angular में टू वे data binding है और बहुत ही आसान होता है कि वेरिएबल का वैल्यू जब भी चेंज होगा यूआई में भी चेंज हो जाएगा। तो कोई भी फंक्शनलिटी है वो एक कॉस्ट आता है, उसका कॉस्ट है परफॉर्मेंस। आपने उसके लिए कोई कोड नहीं लिखा, बट Angular के टीम ने तो आउट ऑफ द बॉक्स लिखा है जिसके जरिए ये हो रहा है। ओके, तो this is the data binding जो कि Angular के कंपोनेंट के माध्यम से आप कर सकते हैं। इसके वजह से दोस्तों क्या होगा कि हमारा जो एप्लीकेशन है बहुत ही मॉडुलर हो जाएगा, मतलब आ, सारे चीज़ें इनकैप्सुलेटेड हो जाते हैं, स्टाइल्स हो गए, टेम्पलेट हो गए, लॉजिक्स हो गए। तो एक ना बहुत ही मॉडुलर डिज़ाइन और रीयूजेबिलिटी प्रोवाइड करता है। और हर एक सेक्शन के लिए हम जो है सेपरेट कर देते हैं। ओके, हर एक सेक्शन के लिए हम जो है कंपोनेंट बना देते हैं और कंपोनेंट के बनाने का मतलब है कि हम उस लॉजिक्स को, उस लॉजिक को, उस यूआई ब्लॉक को सेपरेट कर दिए। और ये सेपरेशन ऑफ कंसर्न की बात करें तो बहुत ही बेहतरीन हो जाता है, बिकॉज ये बहुत ही ईजियर टू मेंटेन हो जाता है। मेंटेन करना चाहें तो बहुत आसानी से कर सकते हैं, बिकॉज इट्स अ कंपोनेंट। आप जिस कंपोनेंट में एडिट करना चाहते हैं उसमें गए, उसके लॉजिक्स को समझे और वहाँ पे आप मेंटेन कर सकते हैं और समझ सकते हैं। बहुत ही आसान होगा क्योंकि उसी कंपोनेंट से रिलेटेड कंटेंट यहाँ पे मौजूद है, उसी कंपोनेंट से रिलेटेड यहाँ पे लॉजिक्स लिखे हुए हैं। तो ऐसा नहीं होगा कि बहुत सारे कंपोनेंट एक साथ है। मतलब अगर मान के चलिए कि अगर आपके पास ये फ्रेमवर्क नहीं होता, ऐसे फ्रेमवर्क लाइब्रेरी नहीं होते, आप मैनुअली जावा स्क्रिप्ट राइट करके अगर ये करते तो कई बार क्या होता है कि आप जो है कंपोनेंट को सेपरेट नहीं कर पाते, जिसकी वजह से क्या होता कि मल्टीपल कंपोनेंट लिखने के बाद आपको समझ में नहीं आता कि कौन से कंपोनेंट में क्या चेंजेस करना है। ओके, तो वो जो है ना बहुत ही ऑर्गेनाइज हो जाता है। और Angular में तो जो इसका बेसिक स्ट्रक्चर है बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड है, बिकॉज यहाँ पे आप देख सकते हैं ये कंपोनेंट तो आप बना दिया, बट कंपोनेंट को यूज कैसे करेंगे तो उसके लिए सिलेक्टर है। तो कंपोनेंट में लॉजिक तो आप लिख दिए, बट उस लॉजिक जो है कहीं ना कहीं डिस्प्ले होगा तो कहाँ पे होगा, तो उसके लिए एच टी एम एल इम्पोर्ट कर दिए। और उसी टाइप से C S S, C S S के लिए स्टाइल यू आर एल्स है, स्टाइल यू आर एल्स में आप एक एरे पास करेंगे और उस एरे का वैल्यू होगा, वैल्यू नथिंग बट एक पाथ है, तो जितने भी सी एस एस है उसका पाथ दे सकते हैं। तो इस प्रकार से बहुत ही मॉडुलर, रीयूजेबल, रीयूजेबिलिटी बहुत सही हो जाता है एंड इनकैप्सुलेटेड आपको फीचर प्रोवाइड मिलता है, data binding है इसके अंदर। और डिपेंडेंसी इंजेक्शन, कई बार क्या होता है कि कंपोनेंट में ना डिपेंडेंसी इंजेक्ट करते हैं। अब बोलेंगे wait what is a dependency injection, तो डिपेंडेंसी इंजेक्शन बहुत ही बेहतरीन हो जाता है। कभी-कभी क्या होता है कि मान लीजिए एक सर्विस है और सर्विस का इंस्टेंस, सेम इंस्टेंस यूज करना चाहते हैं अक्रॉस मल्टीपल कंपोनेंट, तो यहाँ पे ना आप डिपेंडेंसी इंजेक्ट करके यूज कर सकते हैं। तो वेरिएबल का जो वैल्यू होगा उसका सेम स्टेट मेंटेन रहेगा, चाहे कहीं से भी करें। ओके, हालांकि जब सर्विसेज हम लोग डिस्कस करेंगे तो डिटेल में जानेंगे, बट अभी जो है दोस्तों यही समझिए। और दोस्तों कंपोनेंट का लाइफ साइकिल भी होता है, जैसे कंपोनेंट क्रिएट हुआ, कंपोनेंट क्रिएट होने से लेकर डिस्ट्रॉय होता है, मतलब सपोज दैट किसी ने एक पाथ को प्रोवाइड किया ब्राउज़र में, सपोज दैट वो है रीसेट पासवर्ड का, तो जैसे ही रीसेट हो गया तो कंपोनेंट वहाँ से हट जाएगा। तो कंपोनेंट स्टार्ट से लेकर डिस्ट्रॉय होने तक का एक जो लाइफ साइकिल होता है उसमें कई सारे चीज़ें होते हैं, जो कि इसमें बहुत सारे फैसिलिटी एंड थोड़ा सा ना ये आई मीन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है कि इसके हर एक इवेंट पे, हर एक मीन्स लाइफ साइकिल पे आप कुछ ना कुछ चीज़ें कर सकते हैं जिससे बहुत ज़्यादा इंटरेक्टिव हो जाता है कंपोनेंट।
और एक चीज़ और है दोस्तों, Angular में जैसे कि आपने यहाँ पे देखा कि यूआरएल टेम्पलेट अलग हो सकता है, स्टाइल अलग हो सकता है। मतलब क्या है कि मान लीजिए कोई डिज़ाइनर है, डिज़ाइनर जो कि बहुत ही एक्सपर्ट है, केवल सीएसएस का कोड लिखता है और बहुत ही बेहतरीन कोड लिखता है, और एक जो डेवलपर है वो वो जो है ना, जो डेटा है वो डेटा को कैसे दिखाना है, कहाँ पे दिखाना है, उसका लॉजिकल पार्ट में बहुत स्ट्रॉन्ग है। तो हम क्या करेंगे, सीएसएस का पार्ट उसे दे देंगे क्योंकि वो अलग फाइल्स हैं, तो वहाँ पे सीएसएस लिख रहा होगा और आप यहाँ पे लॉजिक लिख रहे होंगे, तो डेवलपमेंट का स्पीड कितना फास्ट हो जाएगा। ओके, तो ईजिली वो कोलाबरेट कर सकते हैं, मीन्स दो लोग जो है एक प्रोजेक्ट में बड़े आसानी से काम कर सकते हैं, जिसका जितना एक्सपर्टीज है, जिसमें सीएसएस जो लिखता है बंदा उसका एक्सपर्टीज है सीएसएस में, तो वो सेपरेट फाइल उसको मिल जाएगा और सेपरेट फाइल में जब वो करेगा तो बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा और कोई कन्फ्लिक्ट नहीं होंगे। और आपने कई बार रिएक्ट में स्टेट स्टेट सुना होगा, स्टेट मैनेजमेंट, स्टेट मैनेजमेंट होता क्या है दोस्तों? स्टेट मैनेजमेंट कुछ नहीं है, वेरिएबल का जस्ट वैल्यू ही तो है, जिसको हम लोग बोलते हैं स्टेट। वेरिएबल का एक वैल्यू है, अब उसको मैनेज करने का मतलब है कि वेरिएबल का वैल्यू कई बार चेंज होते रहता है, तो जब वो चेंज होता है तो हमें भी कुछ एक्शन लेने पड़ते हैं। जैसे Angular में क्या होता है कि स्टेट बहुत आसानी से मैनेज हो जाता है, क्योंकि जब भी वेरिएबल का वैल्यू चेंज होगा उसका वैल्यू रिफ्लेक्ट भी करेगा, because of the Angular by default feature. और अदर बहुत सारे अदर ऐसे लाइब्रेरी होते हैं और फ्रेमवर्क होते हैं, इसमें ये सारे कंसेप्ट नहीं होते, उन्हें कोड लिखकर करना पड़ता है वैसा। और दोस्तों क्योंकि कंपोनेंट हम लोग क्रिएट कर रहे हैं और component can be separate, okay, मतलब उसमें तो इनकैप्सुलेटेड होता है, इनकैप्सुलेटेड इन द सेंस कि उसके सारे फीचर मीन्स मान लीजिए कोई एक ब्लॉक के लिए कंपोनेंट बनाते हैं तो ये कंपोनेंट को ना हम शेयर भी कर सकते हैं। सपोज that उसके लिए एक लाइब्रेरी बना दी है और हम उसको शेयर कर दिए, तो कोई और भी यूज कर सकता है उस कंपोनेंट को। मतलब इस प्रोजेक्ट में तो यूज कर ही रहे हैं, किसी दूसरे प्रोजेक्ट में भी कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें टेस्टिंग भी लिख सकते हैं, ठीक है, यूनिट टेस्टिंग लिखते हैं। जैसे यहाँ पे देख सकते हैं spec dot T S, spec dot T S में अभी तो बाय डिफ़ॉल्ट कुछ टेस्ट केसेस लिखे हुए हैं, पर यहाँ पे टेस्ट भी लिख सकते हैं। मतलब सारा काम कंपोनेंट से related, means component just U I block, U I block से रिलेटेड एवरीथिंग यहाँ पे पॉसिबल है और बहुत ही ऑर्गेनाइज्ड वे में है, जिससे प्रोजेक्ट बहुत ही स्केलेबल हो जाता है और रीडेबिलिटी भी बढ़ती है। नाउ हम लोग समझेंगे दोस्तों, ये बाय डिफ़ॉल्ट जो कंपोनेंट जनरेट होता है ना, जब आप N P M command run कर, एन जी कमांड रन करके, मीन्स Angular का C L I command run करके आप जनरेट करेंगे, तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार से जो बेसिक जो आपको स्ट्रक्चर मिलता है कुछ इस प्रकार से मिलता है, जिसमें ये एट द रेट कंपोनेंट होता क्या है।
तो दोस्तों ये जो एट द रेट कंपोनेंट के देख रहे हैं ना, ये कुछ नहीं है, एक डेकोरेटर है जो कि Angular को हम लोग एक कुछ बेसिक चीज़ें मीन्स एक मेटा डेटा प्रोवाइड करते हैं। मेटा डेटा ये प्रोवाइड करते हैं कि Angular Angular होता क्या है। देखिए दोस्तों, Angular में बहुत सारे फाइलें होते हैं जो कि नोड मॉड्यूल्स में मिल जाएंगे। तो वो क्या करता है कि वो जो है उनको उसको बताना पड़ेगा कि जब ये कंपाइल होगा, ये कंपोनेंट है तो कंपोनेंट कैसे काम करना चाहिए, वे ऑफ वर्किंग, और सारे चीज़ें हम लोग ये डेकोरेटर के माध्यम से बनाते हैं, बताते हैं। तो ये at the rate component, component के अंदर एक हम लोगों ने ऑब्जेक्ट पास किया और उस ऑब्जेक्ट के प्रॉपर्टीज़ हैं, वो प्रॉपर्टीज़ के माध्यम से हम बोलते हैं कि ये जो कंपोनेंट है ये कैसे वर्क करेगा, ओके, ये कैसे रेंडर होगा, मतलब ये सारे इन्फॉर्मेशन हम Angular को देते हैं, तब Angular जो है आप जैसा इंस्ट्रक्शन दिए हैं उसी के अकॉर्डिंग ये काम करेगा। तो सेलेक्टर, सेलेक्टर का मतलब ये होता है कि अगर कोई यूज करना चाहे इस कंपोनेंट को तो कैसे कर सकता है, तो उसके लिए आपको सेलेक्टर देना पड़ेगा और सेलेक्टर में जो भी आप डालिएगा वो इस सेलेक्टर के माध्यम से वो यूज कर सकता है। अब जैसे इस सेलेक्टर को कैसे यूज करेंगे, तो मैं एक HTML में आ गया और यहाँ से मैं सब कुछ को रिमूव कर देता हूँ बिकॉज ये अननेसेसरी कोड है, और मैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से डाल देंगे। तो दोस्तों ये हो गया selector. Selector is nothing but one kinds of tab, tag आप बोल सकते हैं जो HTML में यूज किया जा सकता है। तो ये हो गया दोस्तों सेलेक्टर। कई बार हम सेलेक्टर के माध्यम से Angular के कंपोनेंट को यूज करते हैं। दूसरा हो गया टेम्पलेट URL, मतलब जो भी HTML का पार्ट है वो यहाँ पे डिफाइन करेंगे एंड then CSS। तो ऐसा नहीं है कि इसमें जो बाय डिफ़ॉल्ट जो दिया गया जो प्रॉपर्टीज़ इतने ही प्रॉपर्टी होते हैं, और भी प्रॉपर्टी होते हैं जो कि फ़िलहाल यहाँ पे लिस्ट नहीं है, और जब हम लोग यूज करते जाते हैं तो धीरे धीरे उसका यूज करते हैं। अब जैसे यहाँ पे प्रोवाइडर यूज कर सकते हैं, प्रोवाइडर जो मॉड्यूल में आपने देखा था वो यहाँ पे यूज कर सकते हैं प्रोवाइडर। यहाँ पे प्रोवाइडर यूज करने का ना एक अलग एडवांटेज है, मतलब जैसे आपने मॉड्यूल में यूज कर लिया रूट मॉड्यूल लेट से इस कंडीशन में, तो अगर आप रूट मॉड्यूल में अगर यूज करते हैं तो इसका मतलब ये है कि वो जो कम जो सर्विसेज आप इंजेक्ट करेंगे तो उसका सेम इंस्टेंस इंजेक्ट होगा, बट आप ऐसा चाहते हैं कि उसका डिफरेंट इंस्टेंट होना चाहिए। इंस्टेंट क्या है, इंस्टेंस इंस्टेंस क्या है दोस्तों कि एक मान लीजिए एक सर्विस है, सर्विस को एज अ क्लास मानिए, तो क्लास का क्या होता है, आप ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो उसको बोलते हैं इंस्टेंस। आप इंस्टेंस क्रिएट कर रहे हैं तो कई सारे जब ऑब्जेक्ट क्रिएट करते हैं तो सारे जो ऑब्जेक्ट होते हैं ना वो एक दूसरे से अलग होते हैं। ऐसा नहीं है कि ऑब्जेक्ट वन में जो वेरिएबल का वैल्यू था वो टू में भी मिलेगा, वो दोनों अलग अलग हो सकते हैं और उसके स्टेट मेंटेन रहते हैं। बट कभी कभी केस में आपको ऐसा चाहिए कि मान लीजिए एक ऑब्जेक्ट है और उस ऑब्जेक्ट का वैल्यू अगर आप चेंज करेंगे तो उसका असर सेकेंड में पड़ना चाहिए। तो ये सब चीज़ें ना Angular में आप बड़े आसानी से कर सकते हैं बिकॉज ऑफ द सर्विसेज. तो ऐसा करने के लिए उसका डिफरेंस इनसे इंस्टेंस क्रिएट करने के लिए आपको प्रोवाइडर्स में डिफाइन करना पड़ता है उस सर्विस को, और उस सर्विस को आपको रूट मॉड्यूल में नहीं डालना होता है। देन जो है उसका डिफरेंट इंस्टेंस क्रिएट कर सकते हैं। और भी उपाय है मीन सर्विसेज का, और भी इसको बोलते हैं ना, इस कंसेप्ट को बोलते हैं सिंगलटन, सिंगलटन सर्विस। तो और भी वे है जिसके ज़रिए आप सिंगलटन सर्विस बना सकते हैं, उसका डिफरेंट इंस्टेंस बना सकते हैं। तो इसमें ना और भी प्रॉपर्टीज़ होते हैं। वो प्रॉपर्टी मिलेगा कैसे, तो हम कंपोनेंट में जाते हैं उसके डिफिनीशन में, and let's see, go to the definition now. अब इसमें अगर हम लोग जाएंगे तो इसमें जो प्रॉपर्टीज़ अवेलेबल हैं उसमें है चेंज डिटेक्शन। अब जैसे मैंने आपको बताया ना कि कई बार क्या होता है कि बाय डिफ़ॉल्ट आप कुछ भी चेंज कर रहे हैं, कोई भी वेरिएबल है, वेरिएबल का वैल्यू चेंज होगा तो वहाँ भी चेंज होगा। उसी टाइप से हमारे पास ना इनपुट डायरेक्टिव होते हैं, ओके, इन इनपुट होते हैं, लेट से at the rate input decorator, sorry at the rate input, और हमारे पास ना आउटपुट होता है। तो कई बार क्या होता है कि कोई भी अगर चेंजेस होगा तो वो चेंजेस हमेशा कंटिन्यूसली चेक करते रहेंगे कि वो जो चेंजेस हुआ है उसका जो नया वैल्यू आया उसको वैल्यू को रेंडर करो, उसको पॉपुलेट करो हर जगह, तो कंटिन्यूसली होता रहेगा। इसको बोलते हैं चेंज डिटेक्शन। तो हम लोग ना चेंज डिटेक्शन की स्ट्रेटजी को फॉलो कर सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे चेंज डिटेक्शन के कई सारे स्ट्रेटजी हैं, जैसे जैसे on push, zero, default one, something like that. तो दोस्तों uh, ये सब बहुत सारे स्ट्रेटजी होते हैं जो कि आगे मैं बताऊंगा। तो यहाँ पे हो गया चेंज डिटेक्शन, चेंज डिटेक्शन आप डिफाइन कर सकते हैं। उसके बाद आता है व्यू प्रोवाइडर। हालांकि ये ज़्यादा यूज में नहीं आता तो, बट ये भी प्रॉपर्टी होता है। मॉड्यूल आईडी हो गया, देन टेम्पलेट यूआरएल हो तो यूज करते ही हैं। टेम्पलेट कई बार क्या होता है ना कि आप जो है ना एच टी एम एल का पार्ट जो है एच टी एम एल में नहीं लिखते, डिफरेंट फाइल में नहीं लिखते, वहीं पे लिखना चाहते हैं, तो वो भी लिख सकते हैं। तो वहाँ पे अगर लिखना चाहेंगे तो आपको कुछ करना पड़ेगा, तो वो ये करना पड़ेगा कि ये जो आप ऐसे लिख रहे थे इसको यहाँ पे हटाकर आपको आ, ये इसको इस साइन को क्या बोलते हैं, आ, इसको बैकटिक बोलते हैं। तो बैकटिक के अंदर में भी आप जो है एच टी एम एल का कोड लिख सकते हैं। कई बार क्या क्या होता है कि ज़्यादा एच टी एम एल का कोड नहीं लिखना होता है, तो उसके लिए कोई डिफरेंट यू आर एल तो चाहिए नहीं आपको। तो अगर ऐसा कोई सिनारियो है तो बेटर ये होता है कि उसी पेज में आप जो है एच टी एम एल लिख लें, इनलाइन बोल सकते हैं। ओके, इनलाइन एच टी एम एल भी लिख सकते हैं। तो वो चीज़ है, यहाँ पे है टेम्पलेट, तो इसको बोलते हैं ना इनलाइन टेम्पलेट। अब जैसे इनलाइन टेम्पलेट अगर यूज करेंगे तो ये वाला प्रॉपर्टी यूज नहीं करेंगे टेम्पलेट, इसमें टेम्पलेट यूआरएल, इसमें यूआरएल हटा देंगे तब ये काम करेगा, कुछ इस प्रकार से। तो मैं इसको ना रिवर्ट कर देता हूँ अभी के लिए। तो ये इसमें प्रॉपर्टी अवेलेबल है। ये सारे मेटा डेटा हैं, हम Angular को बताते हैं इसके माध्यम से कि ये जो कंपोनेंट है ना उस वो कैसे यूज होना चाहिए। स्टाइल यूआरएल मैंने आपको बता दिया, स्टाइल आप डायरेक्टली सीएसएस का कोड यहाँ पर भी लिख सकते हैं instead of writing CSS in different file. अब छोटा सा एक क्लास ही तो है, एक क्लास लिखने के लिए आप अलग से पेज बनाकर क्यों लिखेंगे? हालांकि थोड़ा सा कर लेना सही होता है, बट अगर बेसिक है तो ज़रूरत नहीं है ना, उसके लिए इनलाइन सीएसएस एनफ है। तो आप दोस्तों इनलाइन सीएसएस भी लिख सकते हैं। देन, uh, उसके लिए स्टाइल्स लिखना पड़ेगा एंड, uh, उसका एक सिंटैक्स है प्रॉपर। आपने जैसा कि मैंने बताया बैकटिक्स वगैरह यूज कर सकते हैं। एनिमेशन, तो एनिमेशन आप ऐड कर सकते हैं। उसके बाद इनकैप्सुलेशन, इसमें से इसमें क्या होता है दोस्तों, व्यू इनकैप्सुलेशन होता है। व्यू इनकैप्सुलेशन इट मीन्स, हालांकि मैं इसके बारे में आगे आपको बताऊंगा, बट यहाँ पे तीन टाइप के इनकैप्सुलेशन है, emulated, none and shadow DOM. Okay, shadow DOM. So मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा। कई बार क्या होता है ना कि कंपोनेंट, मल्टीपल कंपोनेंट यूज करते हैं, बट उस कंपोनेंट के अंदर जो सीएसएस लिखा गया है वो सेम सीएसएस होता है, बट उसका रिफ्लेक्ट उसी पार्टिकुलर कंपोनेंट में होता है, उसी पार्टिकुलर कंपोनेंट में उसी का कोड काम करेगा, वो दूसरे कंपोनेंट में नहीं करेगा। वो थोड़ा सा इनकैप्सुलेशन प्रोवाइड कर देता है। वो इसीलिए होता है क्योंकि व्यू, क्योंकि हम लोगों ने ना व्यू इनकैप्सुलेशन बाय डिफ़ॉल्ट होता है emulated, okay, by default emulated होता है। तो इसका मतलब क्या है कि वो, वो क्या करता है कि हर एक क्लास के लिए एक थोड़ा सा डिफरेंट आईडी जनरेट करता है। तो ये हो गया एमुलेटेड। एक होता है नन, जिसमें क्या होगा कि आप चाहते हैं कि नहीं, जो आप सीएसएस का कोड लिख रहे हैं वो ग्लोबली अवेलेबल होना चाहिए, वो सभी में काम करना चाहिए, तो वो भी कर सकते हैं।
नाउ आप ऐसा चाहते हैं कि थोड़ा सा ना एक शैडो डॉम होता है, शैडो डॉम एक नेटिव फीचर है ब्राउज़र का। अब एग्जाम्पल के तौर पे मैं बताऊं तो एक ना हम वीडियो ले लेते हैं। तो जब आप वीडियो लेंगे तो वीडियो कहीं प्ले हो रहा है, ठीक है, तो वीडियो प्ले मैं क्विकली देखता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे तो अवेलेबल नहीं है, बट कई बार क्या होता है ना कि वो जो वीडियो प्ले होता है तो जब उसका टैग देखेंगे तो टैग में क्या होगा, तो टैग में मैं दिखाता हूँ, मैं एक ओपन कर लेता हूँ how to embed a video player. Suppose it ये हमारा वीडियो है डब्ल्यू थ्री स्कूल में। अब हम इसे ना इंस्पेक्ट करके देखते हैं, इंस्पेक्ट करके हम देखते हैं। मैंने इंस्पेक्ट किया एंड और उसका जो टाइटल होता है, आई I mean mean उसका टैग होता है, टैग देखिए वीडियो, ठीक है, वीडियो के अंदर उसका विड्थ दिया गया है, हाइट दिया गया है और कुछ कंट्रोल्स हैं, कंट्रोल्स में उसमें फिर सोर्स दिया गया है एंड सोर्स में दिया गया है कि कौन सा वीडियो प्ले होगा, तो उसका पाथ दिया गया है, उसका टाइप दिया गया है एम पी फोर। तो इस प्रकार से एक वीडियो है जो कि यहाँ पे प्ले होगा। बट आप नोटिस किए हैं कि ये जो चीज़ है ना, एच टी एम एल को मैंने तो बता दिया कि ये तो वीडियो है, बट आपको क्या पता है कि ये जो आ, बार देख रहे हैं, पॉज बटन एंड ये सारे चीज़ जो आप देख रहे हैं, ये सब कहाँ से आ रहा है? तो दोस्तों यहाँ पे वीडियो देख रहे हैं, उसके आईडीज़ हैं, style, everything is fine, but जब इसको एक्सपेंड करेंगे ना, तो एक्सपेंड करने के बाद यहाँ पे बस इसके सोर्स कोड में यही दिख रहे होंगे कि आपने एक सोर्स में एक यूआरएल प्रोवाइड किया गया, I mean path provide किया है। बट शैडो डॉम में बेसिकली अगर हम देखेंगे तो ये ऐसा नहीं दिखाई देगा। अब जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, इसको मैं नीचे कर लेता हूँ एंड then मैं शैडो डॉम में दिखाता हूँ। इसका ये सब चीज़ें आ रही हैं, जैसे कि मैंने बताया प्ले पॉज एंड then ये टाइमिंग टाइमलाइन दिखाई दे रहा है एंड then sound को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मैक्सिमाइज कर सकते हैं, और यहाँ पे डाउनलोड का भी ऑप्शन है। तो ये सारे जो ऑप्शंस हैं वो कहाँ से आ रहे हैं? ऑब्वियस सी बात है ये ब्राउज़र के द्वारा ही आ रहा है। आप टैग के माध्यम से बता रहे हैं ये जो है वीडियो है और उसको वीडियो जैसा प्ले करना है, बट फिर भी तो मैं क्या यहाँ पे जाता हूँ, मैं यहाँ पे जाता हूँ एप्लीकेशन एंड एप्लीकेशन में नहीं, मैं यहाँ पे शैडो डॉम आपको इनेबल करना पड़ेगा, बाय डिफ़ॉल्ट ये इनेबल नहीं होता है। तो मैं I think यहाँ पे सेटिंग्स का ऑप्शन है, मैं सेटिंग्स पे जाता हूँ और यहाँ पे आपको नहीं दिखाई दे रहा होगा बिकॉज मैं क्विकली आपको दिखाता हूँ। ये देखिए, अब मैं इसको क्लोज करके फिर से दिखाता हूँ। जब हम इस इस पर क्लिक करते हैं, ये जो गियर आइकन बना हुआ है सेटिंग्स ब्राउज़र के डेवलपर टूल में, ओके, जब हम इस पर क्लिक करेंगे देन ये ऑप्शन आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो इस ऑप्शन पे एक नज़र डालेंगे तो कहीं ना कहीं आपको ना एक शैडो डॉम करके देखने को मिलेगा, जो कि बाय डिफ़ॉल्ट जो है ये इनेबल नहीं होता, उसे इनेबल इनेबल करना पड़ता है अगर आप देखना चाहते हैं तो। तो यहाँ पे दोस्तों सर्च करना पड़ेगा शैडो डॉम कहाँ पे है। कंट्रोल एफ से सर्च करते हैं, आ, ये काम नहीं कर रहा है आई थिंक, कंट्रोल एफ। तो दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे एलिमेंट के अंदर shadow user agent, show user agent shadow DOM. अगर आप इसको क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद अब हम इसको क्लोज कर देते हैं। अब नाउ हम फिर से इंस्पेक्ट करके इस वीडियो को देखेंगे। तो जैसे ही आप वीडियो को इंस्पेक्ट करके आप देखेंगे तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए आपका वीडियो, ठीक है। वीडियो में क्या है, सोर्स है जो कि पाथ दिया गया है, बट इसमें ना शैडो रूट लिखा हुआ है। जब आप इसको एक्सपेंड करेंगे, एक्सपेंड करने के बाद इसमें पूरा मीडिया से रिलेटेड डिटेल दिया गया है कि इस साइजिंग स्मॉल मीन्स बहुत कुछ है इसमें। हालांकि ये जो कलर है एंड एवरीथिंग सब कॉम्बिनेशन वो सब यहाँ से आ रहा है दोस्तों। तो देख सकते हैं कितना डिटेल में और कितना बहुत बड़ा आ, बड़े डिवीजन्स एंड उसके स्टाइल्स एंड एवरीथिंग अंदर ही, आई मीन उस शैडो डॉम के अंदर लिखा हुआ है, जिस वजह से आपको बहुत ही अच्छा विजुअल देखने को मिल रहा है। तो ये होता है शैडो डॉम। तो आप अपने कंपोनेंट को अगर आप शैडो डॉम बनाना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। ये एक टाइप का एक ऐसा कंपोनेंट बन जाएगा जो कि इनकैप्सुलेटेड होगा, मतलब कुछ जो भी इसके अंदर जो टैग्स हो, टैग्स होते हैं या फिर एच टी एम एल का कोड या कुछ भी अगर लिख रहे हैं तो शैडो डॉम की तरह काम करेगा। ये जो है ना एक नेटिव और बाय डिफ़ॉल्ट नेटिव जो है फीचर होता है ब्राउज़र का। और ये और हम लोग जो कंपोनेंट यूज करते हैं ये नेटिव फीचर नहीं होता। इसका पर्पस ये होता है कि ये थोड़ा सा ना सेपरेट कर दिया जाए। अब मैं ना एक एग्जांपल देखकर आपको बताता हूँ। तो मैं क्विकली इस प्रोजेक्ट को रन कर लेता हूँ। तो मैं कमांड डालूंगा N G serve N G and then serve hyphen hyphen open, that's it. Now तो ये यहाँ पे ओपन हो गया है, यहाँ पे कुछ डिस्प्ले नहीं हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे रिमूव कर दिया था। आपको याद होगा यहाँ पे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा है। तो मैं ना एक डिवीजन ऐड करता हूँ और उसमें एक क्लास ऐड करते हैं। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ डिव एंड इस डिव के अंदर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ एग्जाम्पल। मैं एग्जाम्पल लिख देता हूँ। मैं बस ये बताना चाह रहा हूँ आपको कि um, ये जो है ना, जो हमारा कंपोनेंट है Angular में, वो थोड़ा सा ना डिफरेंट हो जाता है। कैसे होता है वो मैं क्विकली बताता हूँ। तो मैं क्लास में मैं यहाँ पे लिख देता हूँ टेस्ट, टेस्ट क्लास। हम ये टेस्ट क्लास यूज करेंगे और हम उसके बाद क्या करेंगे, ये जो ऐप कंपोनेंट और सी एस एस फाइल है तो उसमें टेस्ट के लिए टेस्ट के लिए एक कोड लिख देते हैं, सी एस एस का कोड। तो ये हो गया सी एस एस का कोड। और अब यहाँ पे लिख देते हैं कलर रेड कर देते हैं, colour red. Now what will happen, अगर हम पेज को रिफ्रेश करेंगे तो दोस्तों ई एक्स तो आ रहा है यहाँ पे, रेड में आ रहा है, रेड कलर में, यस रेड आ गया। तो वो जो चेंजेस है वो रिफ्लेक्ट हो गया। मैं इसको ना जूम करके आपको दिखाता हूँ, देखिए कितना जूम में ये ई एक्स आ गया, राइट। बट आप इंस्पेक्ट करके आप देखिएगा, इंस्पेक्ट करके जब आप यहाँ पे आप नोटिस कीजिएगा तो ये जो क्लास है ना टेस्ट, ये तो है ही, बट इसके अंदर आप नोटिस कीजिएगा कि ये कुछ ना यूनिक सेलेक्टर ऐड हो गया है, जो कि N G content, N, N G and then कुछ आईडी है। तो दोस्तों ये हो, ये है क्या, ये आईडी बेसिकली एक यूनिकनेस प्रोवाइड कर देता है। बट इसके आप आ, कैसे यूनिकनेस प्रोवाइड करता है, तो आपने जो टेस्ट के लिए जो सी एस एस लिखा था वो सी एस एस बेसिकली ऐसा लिखा हुआ रेंडर हो रहा है। देखिए टेस्ट एंड टेस्ट के अंदर हम उसको सेलेक्ट कर रहे हैं, तो कुछ इस प्रकार से एक सेलेक्टर, एडिशनल सेलेक्टर आप देख सकते हैं। तो हमारा जो कोड है ना सी एस एस का वो मॉडिफाई हो गया। अब क्या हो गया इस प्रकार से। तो नाउ ये, ये जो क्लास है ना वो, वो क्लास का जो सी एस एस आपने लिखा था, क्योंकि वो मॉडिफाइड हो चुका है, कुछ आईडीज़ और कुछ, आ, कुछ रैंडम वैल्यू यहाँ पे ऐड करके कुछ एक्स्ट्रा बना दिया गया है। इसीलिए दोस्तों, इसीलिए ये जो टेस्ट है, टेस्ट जो क्लास है, वो क्लास केवल इसी कंपोनेंट के लिए वैलिड होगा, किसी दूसरे कंपोनेंट के लिए काम नहीं करेगा। अगर ऐसा नहीं होता तो ये ग्लोबली काम करने लग जाता। मतलब कोई भी अगर किसी का भी क्लास अगर टेस्ट है और पूरे एप्लीकेशन में कहीं पर भी उसको मिल जाएगा तो रिफ्लेक्ट कर जाएगा। तो इसको अवॉइड करने के लिए, इसको इनकैप्सुलेट करने के लिए हम लोग कुछ इस प्रकार से यूज करते हैं। तो इस प्रकार से ऑब्वियस सी बात है, मैंने आपको जो बताया कि कंपोनेंट में व्यू इनकैप्सुलेशन यूज करते हैं, और व्यू इनकैप्सुलेशन बेसिकली यही काम करता है कि आपको इनकैप्सुलेट कर देता है, ठीक है, इनकैप्सुलेट कर देता है, उसको थोड़ा सा सेपरेशन प्रोवाइड कर देता है ताकि वो, वो जो कन्फ्लिक्ट ना हो। अदरवाइज आप चाहते हैं कि नहीं वो ग्लोबली भी काम करना चाहिए तो वो भी पॉसिबल है, तो उसके लिए आपको वहाँ पे लिखना पड़ेगा। जैसे व्यू इनकैप्सुलेशन में फिर से जाता हूँ और Let's go the view encapsulation या इनकैप्सुलेशन। इनकैप्सुलेशन में इसका जो टाइप है व्यू इनकैप्सुलेशन है, और व्यू इनकैप्सुलेशन में बाय डिफ़ॉल्ट तो यही होता है emulated and then none. None अगर कीजिएगा तो वो जो एक्स्ट्रा जो आईडीज़ वगैरह यहाँ पे ऐड दिख रहे थे ना, वो नहीं होगा, फिर, फिर वो ग्लोबली वर्क करने लग जाएगा। अगला आता है शैडो डॉम। शैडो डॉम में भी क्या होता है कि सी एस एस जो होता है वो भी केवल उसी कंपोनेंट में काम करेगा, बट ये, अम, ब्राउज़र के नेटिव फीचर की तरह काम करेगा। मतलब ऐसा है कि जैसे आप, आप मैंने आपको बताया कि ये जो वीडियो प्ले हुआ था, तो वीडियो प्ले होने के लिए एक शैडो डॉम यूज किया गया था, जो कि, अ, उसके वीडियो में जो भी प्ले, पॉज और बहुत सारे अदर जो फीचर्स हैं, अब हा-, कोई भी चीज़ ऐसे रैंडमली नहीं आता, उसके लिए कोड करना पड़ता है। ये मान के चलिए छोटा से छोटा चीज़ के लिए कोड लिखना पड़ता है, उसके लिए लॉजिक्स लिखे होते हैं। तो वो जो है ना, ये कुछ इस प्रकार से लॉजिक हैं। बट सपोज एट उसका एक क्लास भी है। आप इस शैडो डॉम, अ, अगर हम, अ, ओपन किए तो इसका क्लास है साइजिंग स्मॉल, बट ये साइजिंग स्मॉल के ऊपर जो सी एस एस का, अ, कल I mean C S S लिखा गया है वो ग्लोबली वो अवेलेबल नहीं होगा, वो केवल इसी के अंदर काम करेगा, मतलब इसी कंपोनेंट के अंदर काम करेगा। जैसे इस केस में वीडियो कंपोनेंट है, वीडियो को एज अ कंपोनेंट मान लीजिए, तो वीडियो कंपोनेंट के अंदर ही काम करेगा, उसे बाहर नहीं काम करेगा। अदरवाइज ये क्या होता था कि ये कंफ्लिक्ट हो जाता। और जहाँ कहीं भी हम साइजिंग स्मॉल लिखे हुए हैं तो इसके लिए जो सी एस एस लिखा हुआ है वो हर जगह काम कर जाता। तो ये थोड़ा सा ये, अ, शैडो डॉम अलग हो जाता है। तो आप ये समझ गए एमुलेटेड जो बाय डिफ़ॉल्ट होता है इसमें आईडी वगैरह ऑटोमेटिकली ऐड हो जाता है ताकि जो सिलेक्टर होगा ये यूनिक होगा, और नन में जो है वो ग्लोबली प्रोवाइड हो जाता है। अब यहाँ पे कुछ ना डिटेल में डिस्क्रिप्शन भी लिखा हुआ है, doesn't provide any sort of C S S style encapsulation, meaning all the style provided via this one are applicable any H T M L element of the application regardless of their host component. मतलब ये है कि इस कंपोनेंट के लिए आपने सी एस एस लिखा बट वो सी एस एस हर जगह काम करने लगेगा। तो ये जो है ना रिकमेंडेड वे नहीं है, बट कभी-कभी ऐसा करना पड़ सकता है, और अगर आप ऐसा करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों। नाउ हम लोग फिर से कंपोनेंट के जो मेटा डेटा है उसके ऊपर आते हैं। तो मैं यहाँ पे जाता हूँ कंपोनेंट के मेटा डेटा के पास एंड, uh, चेंज डिटेक्शन, मैंने आपको बताया चेंज डिटेक्शन के भी बहुत सारे स्ट्रेटजी होते हैं, on push and by default. Okay, तो अदरवाइज चेंज जो है कंटिन्यूअसली डिटेक्ट होता रहेगा और उससे परफॉर्मेंस इशू क्रिएट होता है। तो कई बार ऐसा ऑप्टिमाइजेशन करना पड़ता है। देन जो है हम लोग यहाँ पे बात कर रहे थे encapsulation, then interpolation, okay interpolation है, and then preserve white space, stand alone. Okay now Angular में ना दोस्तों जो प्रीवियस वर्जन था उस प्रीवियस वर्जन में हम लोग कंपोनेंट जब क्रिएट करते थे तो वो डिपेंड कर, वो जो है डिपेंडेंट होता था किसी एक मॉड्यूल पे, मतलब एक मॉड्यूल तो चाहिए ही चाहिए। बट Angular 15 के बाद, मतलब मीन्स Angular 15 में जो आया था वो टेस्टिंग के पर्पज़ से एक्सपेरिमेंटल बेसिस पे आया था कि कैसा रिस्पॉन्स आता है पब्लिक का। बट दोस्तों स्टैंड अलोन जो है ना आज के डेट में मीन्स Angular 16 17 में दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। स्टैंड अलोन से क्या होता है कि अब जो डिपेंडेंसी रहता है मॉड्यूल के ऊपर वो ख़त्म हो जाएगा। इसका मतलब क्या है, इसे एडवांटेज क्या है, डिपेंडेंसी ठीक है, उसमें इश्यूज़ क्या थे पहले ये तो समझ लें। तो इश्यूज़ क्या थे दोस्तों स्टैंड अलोन में, आ, क्यों ये यूजफुल हो सकता है, क्योंकि सपोज that क्या होता है कि आपको यूज करना पड़ता है सर्विस, आपको यूज करना पड़ता है डायरेक्टिव, पाइप्स, बट कैसे यूज करेंगे? कंपोनेंट में यूज करने के लिए पहले आप मॉड्यूल में डिक्लेयर करेंगे, देन जो है कंपोनेंट में वो वर्क करेगा। ठीक है, अब मान लीजिए कि एक कंपोनेंट में हमको पाइप यूज करना है, केवल एक कंपोनेंट में यूज करना है, और हम कर क्या रहे हैं कि हम मॉड्यूल में प्रोवाइड कर दे रहे हैं। इसका मतलब कि सारे कंपोनेंट जो भी उस मॉड्यूल से कनेक्टेड है उस सारे कंपोनेंट में वो काम करने लगेगा। हालांकि वो काम नहीं करेगा बिकॉज वो पाइप्स आप यूज नहीं कर रहे हैं, यूज कर नहीं रहे हैं, फिर भी सबके लिए आप बना दिए तो परफॉर्मेंस इशू क्रिएट होगा, क्योंकि ऐप मॉड्यूल में आप डिक्लेरेशन में कंपोनेंट के अलावा आप module sorry pipes and directive भी ऐड करते हैं। ये जस्ट एक छोटा सा एग्जांपल मैं बताया, ऐसे छोटे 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 बहुत सारे माइनर इश्यूज आते हैं जो जिसको हम ऑप्टिमाइज करना पसंद करते हैं, जिससे हमारा एप्लीकेशन और भी बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो हमारे पास ये तो ऑप्शन है ही मॉड्यूल का जो हम लोग यूज करते हैं, बट कई सिनेरियो में क्या होता है कि हमें स्टैंड अलोन कंपोनेंट यूज करना पड़ता है। उसके लिए ना रूट मॉड्यूल भी नहीं चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए, डायरेक्टली केवल कंपोनेंट से काम हो जाएगा। तो उसके लिए जो है एक स्टैंड अलोन आपको एक बूलियन उसको ट्रू करना पड़ेगा। देखिए अब इसमें ना मैं कुछ पढ़ता हूँ, Angular component mark marked as a stand alone do not need to be declare in the N G module. अब एन जी मॉड्यूल मीन्स क्या, मॉड्यूल को ही तो बोलते हैं। N G module it means it's provide a meta data to Angular, ठीक है, तो ये मॉड्यूल को ही बोलते हैं, ऐसे मानिए। तो एन जी मॉड्यूल में आपको डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं है, वाई, बिकॉज ये स्टैंड अलोन है।
ठीक है, अगर इसको ट्रू कर देते हैं तो now component directly manage their own template dependencies, component directive and pipes use in a template via the import property. अब दोस्तों क्या होता है कि ये जो है ना, ये एटो, ये जो अगर हम इसको ट्रू कर देते हैं, स्टैंड अलोन ट्रू कर देते हैं, तो ये जो है खुद, खुद ब खुद ये मैनेज करता है। अब वो मैनेज खुद ब खुद नहीं करेगा, ऑफकोर्स हमको अगर डायरेक्टिव एंड पाइप चाहिए तो इंपोर्ट करने पड़ेंगे। तो उसके लिए दोस्तों इंपोर्ट एक सेक्शन आएगा। देखिए इंपोर्ट है, इंपोर्ट में बहुत सारे चीज़ें, एक एरे होता है, उस एरे में कम डायरेक्टिव एंड पाइप्स भी इंपोर्ट कर सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों स्टैंड अलोन। स्टैंड अलोन आज के डेट में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है इसका नॉलेज, because हो सकता है कि इन रियल लाइफ में यूज होता है, ऐसा नहीं बोलेंगे कि यूज नहीं हो रहा है, बट लोग स्ट्रक्चर अभी भी ओल्ड वाला ही फॉलो कर रहे हैं। बट इट्स ए नाइस कि अगर आप, आपको अगर मौका मिले एक बड़े प्रोजेक्ट को डिज़ाइन करने के लिए तो आप इस फीचर को जो है कंसीडर करें। और अननेसेसरी जब हमको मॉड्यूल की रिक्वायरमेंट नहीं है तो वहाँ पे कंपोनेंट में आई मीन कंपोनेंट को स्टैंड अलोन बनाना ज़्यादा आई मीन इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट नहीं बोलूँगा, थोड़ा सा सूटेबल चॉइस हो जाता है। देन उसके बाद आता है स्कीमास। तो कुछ इस प्रकार से इस प्रकार के मेटा डेटा मौजूद होते हैं कंपोनेंट में। नाउ अब बात ये आता है कि कंपोनेंट को क्रिएट कैसे करें। ठीक है, तो कंपोनेंट को क्रिएट करने के लिए स्टैंड अलोन कंपोनेंट को कैसे क्रिएट करें, दोनों में डिफरेंस क्या है, तो क्विकली मैं आपको दिखाता हूँ। तो मैं जो है ना एक C L I command open कर लेता हूँ, Angular का C L I command, and यहाँ पे मैं एक कंपोनेंट जनरेट करूँगा। आप यहाँ पे नोटिस कीजिएगा कि करेंटली इस प्रोजेक्ट में ये ऐप कंपोनेंट ही है जो कि रूट कंपोनेंट है। अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक चीज़ और है दोस्तों, अगर हम आ, अगर मॉड्यूल अगर यूज ही नहीं करना चाहते बट बूटस्ट्रैप तो करना पड़ेगा ना मुझे। Angular क्या बोलता है कि एटलीस्ट वन मॉड्यूल तो होना चाहिए, बट ऐसा ज़रूरी नहीं है। अब पहले का ये डिफिनीसन था, अब का डिफिनीसन ये बोलता है कि अब जो है वो मॉड्यूल नहीं भी होगा तब भी चलेगा, रूट मॉड्यूल नहीं भी होगा तो तो हम डायरेक्टली जो है बूटस्ट्रैप कर सकते हैं मेन डॉट टी एस में। मेन डॉट टी एस में ये चीज़ें मिस हो गई थी, हम ये बताना मैं भूल गया था कि आप जो है केवल मॉड्यूल को बूटस्ट्रैप नहीं कर सकते बल्कि कंपोनेंट को भी कर सकते हैं। डायरेक्टली कंपोनेंट को कर लीजिए जो कि स्टैंड अलोन कंपोनेंट होगा। तो मैं एक कंपोनेंट बनाता हूँ और दोनों में डिफरेंस देखते हैं। मैं एक, एक काम करता हूँ, मैं कंपोनेंट बनाऊँगा जिसको बोलते हैं नॉर्मल कंपोनेंट बनाते हैं, जैसे आप भी बनाते होंगे। एन जी कैसे बनाएंगे, एन जी कमांड रन करेंगे, N G generate component, okay, and then component का नेम दे देते हैं कि पहला नेम दे देते हैं कि नॉर्मल कंपोनेंट, तो यहाँ पे नॉर्मल लिख देते हैं, नॉर्मल लिख दिया। तो देखिए कंपोनेंट जनरेट हो रहा है, कहाँ पे जनरेट होकर दिखाएगा, लेट्स सी। इसको थोड़ा सा मैं मैक्सिमाइज कर देता हूँ। तो यहाँ पे नोट नोटिस करेंगे कि नॉर्मल जो कंपोनेंट होता है उसमें ये सारे फाइलें तो आ जाती है, जो बेसिक स्ट्रक्चर, जो उसका बेसिक स्केलेटन है वो तो आ जाता है। नॉर्मल कंपोनेंट dot H T M L, spec means testing का file, T S file, C S S file. But आप नोटिस करेंगे ना कि ऐप मॉड्यूल में ना ये अपडेट भी हुआ है। अपडेट क्या हुआ है कि इंपोर्ट करना पड़ता है, मीन्स हमारा तो ऐसा ही होता है कि कोई भी अगर कंपोनेंट क्रिएट करेंगे तो एन जी मॉड्यूल में, N G module is means module simple, ठीक है, एन जी मॉड्यूल में जाकर इंपोर्ट करना पड़ेगा तभी काम करेगा। तो ये जो कमांड है ना ये बाय डिफ़ॉल्ट ये काम कर देता है। तो ये तो नॉर्मल कंपोनेंट हो गया। बट स्टैंड अलोन कंपोनेंट के लिए दोस्तों हम हमको यहाँ पे हाइफन हाइफन स्टैंड एलोन डालना पड़ता है, स्टैंड अलोन। Let's see काम करता है कि नहीं। ये फ्लैग नहीं, ये स्पेलिंग मुझे लग रहा था कि स्पेलिंग मिस्टेक है। तो यहाँ पे जो स्पेलिंग है S T S T A N D A L O, okay, तो लेट्स सी, अगर हम ये कमांड रन करते हैं स्टैंड अलोन, जस्ट फ्लैग मैंने डाला, तो ये क्या बोल रहा है ना कि ये कुछ मर्ज कन्फ्लिक्ट बोल रहा है, मतलब पहले से नॉर्मल कम कंपोनेंट तो था ही, तो अब बोल रहा है कि ठीक है वो तो सही है, बट ये ना मर्ज कन्फ्लिक्ट हो रहा है, मीन्स ये जो है ना अलग फाइलें यहाँ पे दिखाई दे रही हैं स्पेक डॉट टी एस। अभी नोटिस कीजिएगा यहाँ पे क्या बदलाव हुआ। तो अगर हम यहाँ पे कोड में जाएंगे और नॉर्मल के अंदर जाएंगे तो बाकी सब तो सही है, बट ये शायद सही से क्रिएट नहीं हुआ है अभी भी। तो मैं नॉर्मल नहीं करूँगा, मैं कुछ कोई और नेम दे देता हूँ जो कि स्टैंड अलोन होगा। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ test, T E S T and stand alone, test stand, मैं एक नेम दे दिया, इंटर, इंटर, मैं यहाँ या तो इस कंडीशन में दोस्तों जो हमारा कंपोनेंट जनरेट हुआ है वो जो है अपडेट नहीं हुआ। यहाँ पे नोटिस कर सकते हैं कि ऐप मॉड्यूल में पहले अपडेट हो रहा था, इंपोर्ट हो रहा था डिक्लेरेशन सेक्शन में, बट यहाँ पे नहीं हुआ बिकॉज ये स्टैंड अलोन है। अब इसको, इसको ना मॉड्यूल से कोई लेना देना नहीं है, ओके। तो दैट्स वाई मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, मॉड्यूल कहाँ गया, मॉड्यूल या ये रहा। तो ये मॉड्यूल से अब कोई लेना देना नहीं है और ये कंपोनेंट हमारा क्रिएट हो गया टेस्ट स्टैंड अलोन। बट इसके अंदर जब वो देखेंगे, फाइल का स्ट्रक्चर देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। तो मैं जाता हूँ ये टाइप टाइप स्क्रिप्ट का फाइल और यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे कि ये सिलेक्टर है। सिलेक्टर यूज कर रहे थे, सिलेक्टर है मीन्स ऑब्वियस सी बात है कंपोनेंट का है तो बेसिक चीज़ होता है ना सिलेक्टर, कि कंपोनेंट तो बना तो दिए बस इसे यूज कैसे करेंगे, तो इस सिलेक्टर के माध्यम से करेंगे। And then stand alone true है, मतलब इस इसको इसके लिए जो है ना मॉड्यूल की ज़रूरत ही नहीं है। उसके बाद आता है इंपोर्ट्स। इंपोर्ट्स में हम लोग कॉमन मॉड्यूल इंपोर्ट किए हैं, क्यों? क्योंकि ये जो है ना बेसिक स्ट्रक्चर एंड प्रोवाइड कर, कर uh, किया है जो हम कमांड रन करके जनरेट किए। तो तो Angular सी एल आई ने जो जनरेट करके जो कमांड किया दिया है वो बेसिकली ये दिया है कि ये सारे कोड तो हम लोग यूज करते ही करते हैं, कॉमन मॉड्यूल तो चाहिए। वाई? बिकॉज कॉमन मॉड्यूल के जरिए ही तो star N G if, star N G for directive और कुछ इंपॉर्टेंट डायरेक्टिव एंड पाइप्स जो Angular से Angular के तरफ से आते हैं वो कॉमन मॉड्यूल के जरिए ही आते हैं। मैंने आपको बताया था कॉमन मॉड्यूल के बारे में जब मॉड्यूल हम डिस्कस कर रहे थे तो browser module and common module में डिफरेंस क्या है, तो मैंने आपको बताया था। तो उसी प्रकार से यहाँ पे आप नोटिस कर रहे होंगे ये जो कॉमन मॉड्यूल है ये चाहिए, तभी star N G for I mean ये सब चीज़ें काम करेगी। ठीक है, डायरेक्टिव Angular का जो इन बिल्ड डायरेक्टिव है, स्ट्रक्चरल डायरेक्टिव है star N G for, star N G if, जो स्ट्रक्चरल डायरेक्टिव है, और जो पाइप्स है date pipe, upper case pipe, lower case pipe, तो ये सारे चीज़ें ना इसी के दौरान इसी से आती है। अदर कंपोनेंट अगर इंपोर्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, सॉरी अदर मॉड्यूल, अगर कोई डिफरेंट मॉड्यूल इंपोर्ट करना चाहते हैं तो और भी जो है इस एरे के अंदर कर सकते हैं। तो ये हो गया दोस्तों स्टैंड अलोन। अब ना इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। एक तो देखिए मैंने आपको बताया कि एक तो इसका ये है कि अब बहुत और भी ज़्यादा रीयूजेबल हो गया, क्योंकि इसका डिपेंडेंसी खत, ख़त्म ही हो गया मॉड्यूल पे, तो बहुत ज़्यादा रीयूजेबल हो गया। मतलब इस कंपोनेंट को अगर कहीं और यूज करना है तो जस्ट इसको ऐसे कॉपी किए, ये जो फोल्डर बना हुआ है टेस्ट स्टैंड अलोन, इसको कॉपी किए एंड किसी दूसरे प्रोजेक्ट में भी डाकर यूज कर लेंगे। हालांकि उसके लिए ये सारे जो इंपोर्ट्स के सेक्शन में जो कुछ भी लिख रहे हैं वो मौजूद होना चाहिए, तभी ये प्रॉपरली वर्क करेगा और अच्छे से इंटीग्रेट करना चाहिए। बट ये थोड़ा सा ना ज़्यादा रीयूजेबल होता है और, और ईजी टू टेस्ट होता है। मतलब टेस्टिंग भी करना चाहते हैं तो, क्योंकि अब एन जी मॉड्यूल से इसका टाई अप ही ख़त्म हो गया ना, अब वो टाइड ही नहीं है, मीन्स कोई एक स्पेसिफिक मॉड्यूल से कनेक्टेड नहीं है। तो जब टेस्टिंग करते हैं तो सब चीज़ें यहीं पे हैं, यहाँ पे फटाक से टेस्टिंग कर लेंगे, आसान हो जाता है हमारा। और ये बहुत स्मॉल भी होता है, ओके, बिकॉज ये जो एन जी मॉड्यूल का पार्ट ही नहीं है। अब मान लीजिए कि हमको बूटस्ट्रैप करना है Angular एप्लीकेशन को, तो पहले क्या होता था, पहले, पहले Angular बोलता था, मतलब अभी बोलता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो अभी भी ऐसा ही है कि Angular को ना मॉड्यूल तो चाहिए, एटलीस्ट वन मॉड्यूल तो चाहिए, जिसको बोलते हैं रूट मॉड्यूल बूटस्ट्रैप होने के लिए। बट स्टैंड अलोन जो कंपोनेंट है उसको भी बूटस्ट्रैप करा सकते हैं, उसके लिए कोई मॉड्यूल चाहिए ही नहीं। ओके, तो क्या हो गया कि ये इसका जो फा-, फाइल जो क्रिएट होगा वो जो है बहुत ही स्मॉल हो जाएगा, बिकॉज अब वो जो एक्स्ट्रा जो कोड लिखे हुए रहते हैं वो अब नहीं चाहिए। हालांकि दोस्तों ना Angular में आईवी कंपाइलर भी होता है जो कि ट्री शेकिंग के ऊपर काम करता है। वो अलग अलग नए जन नए नए जो वर्जन आते जाते हैं उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट देखने को मिल रहा है। मतलब वो क्या करता है कि ऐसा पार्ट जिस पार्ट को हम लोग यूज कर ही नहीं रहे हैं, बस अननेसेसरी वो क्रिएटेड है, तो Angular क्या करता है ना, उसको पहले आइडेंटिफाई करता है और आइडेंटिफाई करके उसको रिमूव करता है। ओके, तो आइडेंटिफाई करके उसको इग्नोर करता है जब वो बंडल क्रिएट करता है तो, तो थोड़ा सा फाइल जो है बंडल साइज शॉर्ट हो जाता है और हमारा एप्लीकेशन फास्ट हो जाता है। तो उसी टाइप से थोड़ा और फास्ट करने के लिए हम मॉड्यूल को ही रिमूव कर दिए। ओके, और मान लीजिए कि जैसे मैंने एक एग्जांपल बताया था ना कि टेन डिफरेंट कंपोनेंट है और टेन डिफरेंट में केवल दो के लिए ही मुझे कुछ स्पेसिफिक डायरेक्टिव एंड पाइप्स चाहिए, means in build suppose that आपने बनाया बट दो के, के लिए ही चाहिए, सभी के लिए नहीं चाहिए। तो, तो फिर भी जो है आप जो है ना मॉड्यूल में, रूट मॉड्यूल में, एनजी मॉड्यूल में जाकर आप ऐड करते थे, तब जाकर वो काम करता था। तो जिस कंपोनेंट में आप काम कराना चाहते थे, लेट से दो कंपोनेंट में आप काम कराना चाहते थे, उसमें तो काम करा ही सकते थे, उसके साथ साथ आप जो है सारे कंपोनेंट के लिए वो अप्लाई हो गया था। मतलब सोचिए केवल दो कंपोनेंट में यूज करना है और दस कंपोनेंट उस मॉड्यूल से कनेक्टेड हैं, तो सभी में जाकर यूज हो जाएगा। तो ये, ये आप चाहते नहीं थे, तो ये जो है ना एक छोटा छोटा चीज़ ही है, बट ये परफॉर्मेंस इशू क्रिएट करता है लॉन्गर पीरियड ऑफ टाइम में। तो ये चीज़ है। और दोस्तों इसको ना एज अ लेजी लोडिंग भी इस्तेमाल किया जाता है। जब कोई राउट यूज करेगा तो एज अ लेजी लोड भी यूज कर सकते हैं विदाउट एनी मॉड्यूल। तो है ना दोस्तों कूल सी कूल चीज़। और ये थोड़ा शेयरेबल भी होता है, शेयर भी आसानी से कर सकते हैं और थोड़ा सा ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड होता है। तो this is the stand alone stand alone component. अब ना मैं जो है ना इस स्टैंड अलोन कंपोनेंट को रन करके दिखाता हूँ, तब दोस्तों मज़ा आएगा। तो मैं क्या करता हूँ, जो main dot T S file है, main dot T S file में पहले हम मॉड्यूल को लोड करते थे, अब मॉड्यूल को लोड नहीं करेंगे, अब स्टैंड अलोन कंपोनेंट को। तो कैसे करेंगे, तो इसको हम यहाँ पे पहले हटा देते हैं और हम यहाँ पे बूटस्ट्रैप लिखते हैं, देखते हैं बूटस्ट्रैप। अब यहाँ पे दोस्तों क्या आ रहा है, बूटस्ट्रैप एप्लीकेशन, ओके ठीक है, बूटस्ट्रैप एप्लीकेशन। देन इसके अंदर, इसके अंदर क्या डाल सकते हैं, रूट कंपोनेंट, गुड, जिसका फ्लैग स्टैंड अलोन ट्रू है। अब देखिए मुझे ये याद भी नहीं है, मैंने अभी तक स्टैंड अलोन कंपोनेंट यूज नहीं करा अपने प्रोजेक्ट में। आई मीन मैं जो डेली लाइफ में जो Angular में मैं काम करता हूँ, बट देखिए ऐसे करके ना आपको भी आइडिया हो सकता है। But yes this this the thing, अगर आप करना चाहते हैं मेन डॉट टी एस में अगर बूटस्ट्रैप करना चाहते हैं तो ऐसे कर सकते हैं। तो अब यहाँ पे ना कंपोनेंट का नेम डाल देते हैं, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ टेस्ट, ओके, तो टेस्ट स्टैंड अलोन कंपोनेंट ये मैं डाल दिया, दैट्स इट। अब ये हमारा बूटस्ट्रैप हो जाएगा, बट ये सही से काम तो नहीं करेगा मुझे लगता है। वाई? बिकॉज हम लोग सेलेक्टर यूज कर रहे हैं index dot H T M L में, वो मैच होना चाहिए। तो वो मैच कराने के लिए हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं एंड यहाँ पे जाकर मेन डॉट टी एस में, मेन डॉट टी एस नहीं, index dot H T M L में यहाँ जो ऐप रूट था उसके जगह पे ये चेंज कर देते हैं। अब देखते हैं कि हमारा जो रिफ्लेक्ट होता है वो कैसे होता है। आई होप कि ये काम करना चाहिए। नाउ अब हम क्या करेंगे, पेज को रिफ्रेश करते हैं। तो मैं ऑथ में गया, पेज को रिफ्रेश किया एंड बूम गाइस, देखिए टेस्ट स्टैंड अलोन वर्क्स। अब आप नोटिस कर सकते हैं कि Angular में विदाउट कितना कूल फीचर है ना कि विदाउट मॉड्यूल भी आप जो है कंपोनेंट को यूज कर सकते हैं। मतलब अलग दूसरे फ्रेमवर्क एंड लाइब्रेरी में ये फीचर्स पहले से अवेलेबल थे, बट यहाँ पर भी अब हो गया है दोस्तों। अब ये आपको ना दोनों फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड कर दिया है। अब आपको जो सूटेबल लगे आप कर सकते हैं। अब से अगर नया प्रोजेक्ट बनाते हैं, जैसे मैंने अभी तक पुराने प्रोजेक्ट में काम किया उसमें ये चीज़ पहले से बना हुआ था तो आ, उसमें हमें यूज नहीं करना पड़ा स्टैंड अलोन कंपोनेंट। बट अगर नया प्रोजेक्ट अगर डिज़ाइन करते हैं तो आपको ये चीज़ ध्यान में रखना चाहिए और अननेसेसरली हमें मॉड्यूल पर अभी भी अभी जो है डिपेंडेंट रहने की ज़रूरत नहीं है। हम जो है ना अलग कंपोनेंट बनाकर ही चीज़ें करेंगे तो वो ज़्यादा सूटेबल होगा, जो कि स्टैंड अलोन कंपोनेंट होगा। अननेसेसरी एनजी मॉड्यूल यूज ही नहीं करेंगे। ओके, नाउ तो करेंटली इस पार्टिकुलर प्रोजेक्ट में तीन कंपोनेंट हो गए। एक कंपोनेंट हो गया जो है नॉर्मल टेस्ट स्टैंड अलोन और एक हो गया रूट कंपोनेंट। अब मैं इसको रिवर्ट कर देता हूँ ये चेंजेस को मेन डॉट टी एस में, ताकि मैं आपको दिखाने के लिए बताया। बूटस्ट्रैप हो गया, इसको लेजी लोडिंग में भी यूज कर सकते हैं, तो क्या नहीं कर सकते।
मतलब मॉड्यूल का कंसेप्ट ही ख़त्म हो गया, ऐसा समझिए। नाउ अब हम लोग डिस्कस करते हैं कि सपोज दो कंपोनेंट है तो दोनों कंपोनेंट के बीच का जो, बीच में जो डेटा शेयरिंग होता है वो हम कैसे कर सकते हैं। हम चाहते हैं कि हम जो है ना डेटा शेयर करें, मतलब आ, अब जैसे ना मैं ऐप कंपोनेंट और एच टी एम एल में गया और यहाँ पे मैं नॉर्मल नॉर्मल लिखते हैं, नॉर्मल काम करता है ये ऐप नॉर्मल, यस। मैं ना एक नॉर्मल ऐप नॉर्मल लिखा और इसमें मैं क्या क्या चाहता हूँ कि मैं ना जो डेटा भेजूँ ये हमारा पेरेंट हो गया, ये पेरेंट कंपोनेंट है। क्यों? क्योंकि जिसमें हम सेलेक्टर यूज कर रहे हैं, नॉर्मल ऐप नॉर्मल मतलब मीन्स क्या है, जैसे आप नॉर्मल में जाइएगा, नॉर्मल क्या कंपोनेंट का नेम है, उसके टी एस में जाइएगा तो जो सेलेक्टर है ना वो ऐप नॉर्मल है। मतलब अगर हम इसको रेंडर करना चाहते हैं तो उस कुछ इस प्रकार से कर सकते हैं। सेलेक्टर में, सेलेक्टर के अंदर ऐप नॉर्मल हमको चाहिए, वो टैग वो प्रोवाइड करना पड़ेगा, तो इस प्रकार से हम लोड कर सकते हैं। अब जैसे अभी मैं ना इसको रिफ्रेश करता हूँ और रिफ्रेश करके आप ही आपको दिखाता हूँ। तो अभी क्या आ रहा है यहाँ पे, लेट्स चेक, अभी कुछ भी नहीं आ रहा है। वाई यहाँ पे नहीं आ रहा है? बिकॉज इसका मतलब है कि लोड नहीं हुआ ऐप नॉर्मल, ठीक है, इसको लोड होना चाहिए तब यहाँ पे नहीं आएगा। आई मीन ऐप नॉर्मल के कंटेंट आएंगे। तो मैं नॉर्मल के अंदर गया, एच टी एम एल में जाता हूँ और नॉर्मल वर्क्स ऐसा लिखा हुआ आना चाहिए। तो app component dot H T M L, अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं ये देखना चाहता हूँ कि यहाँ पे सब कुछ सही से काम कर रहा है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे एक पी टैग ले लेता हूँ और पी टैग के अंदर मैं इसको क्लोज ये ऐसा करता हूँ, ये अननेसेसरी है बट ठीक है। अब यहाँ पे मैं क्या कर, क्या करता हूँ, यहाँ पे लिख देता हूँ ऐप कंपोनेंट ऐसे ही, ताकि ये रेंडर हो रहा है कि नहीं ये हम चेक कर सकें। मैं रिफ्रेश करूँगा तो ये ऐप आना चाहिए बट ये नहीं आ रहा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ना कुछ इश्यूज आ रहा है। ओके, यहाँ पे सिलेक्टर मिसमैच हो गया दोस्तों, इसीलिए ऐसा काम नहीं कर रहा है। आपको याद होगा कि मैंने यहाँ पे, अम, जब ये टेस्ट कर रहे थे स्टैंड अलोन कंपोनेंट, तब मैंने सिलेक्टर को चेंज कर दिया था। तो अभी फिर से वापस से हमको, अम, चेंज करना पड़ेगा। तो मैं जाता हूँ index dot H T M L में और यहाँ पे मैं इसे चेंज कर देता हूँ। ये हो गया ऐप रूट। नाउ ये काम करेगा। अभी हम क्या करते हैं, इसको क्लोज करते हैं और हम आते हैं ऐप कंपोनेंट में और इस पेज को करते हैं रिफ्रेश और लेट्स सी.
या तो आप यहाँ पे नोटिस करेंगे कि ऐप कंपोनेंट भी आ गया, नॉर्मल वर्क्स भी आ गया, बिकॉज ये वाला जो चीज़ है ये दूसरे कंपोनेंट से आ रहा है। ओके, दूसरे कंपोनेंट से आ रहा है। बट दोस्तों एक, एक, एक चीज़ हम लोग और टेस्ट कर सकते हैं कि स्टैंड अलोन वाला आ रहा है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे ना टेस्ट, टेस्ट लिखता हूँ, उसके बाद ऐप, टेस्ट नहीं होगा ये ऐप होगा, इसमें ऐप रूट आ रहा है। मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ। तो टेस्ट स्टैंड अलोन में मैं गया और ये इसको कॉपी करके यहाँ पे यूज करने का ट्राई करते हैं, देखते हैं ये काम करता है कि नहीं। तो मैं यहाँ पे क्विकली फिर से जाता हूँ टीएस में और ये सिलेक्टर को मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ एंड देन यहाँ पे मैं उसका सिलेक्टर को यूज कर लेता हूँ। ये क्या बोल रहा है? ये बोल रहा है कि app is not known element. दोस्तों इसे जो है यहाँ पे यूज नहीं कर सकते। ऐसे क्यों यूज नहीं कर सकते? बिकॉज ये जो कंपोनेंट है ऐप कंपोनेंट, ये स्टैंड अलोन कंपोनेंट नहीं है। तो अगर स्टैंड अलोन होता तो यहीं पे डायरेक्टली इंपोर्ट करके यूज कर सकते थे। तो अभी दोस्तों क्या करना पड़ेगा, मुझे ऐप मॉड्यूल में इंपोर्ट करना पड़ेगा, देन वो वर्क करेगा, अदरवाइज ये वर्क नहीं करेगा। तो मैं उसे यहाँ पे फ़िलहाल के लिए रिमूव कर देता हूँ। नाउ दोस्तों हम लोग ना डेटा पास करेंगे, ये ऐप नॉर्मल में डेटा पास करेंगे फ्रॉम पेरेंट। ओके, तो पेरेंट हमारा ये ऐप कंपोनेंट है, उसमें हम लोग डेटा पास करने के लिए हम लोग कैसे पास कर सकते हैं? तो सिंपल है दोस्तों, यहाँ पे हम लोग यहाँ पे लिखेंगे सपोज दैट, um, उसका नेम लिख देते हैं, तो यहाँ पे टाइटल लिख देते हैं। टाइटल, टाइटल जो हम लोग पास करेंगे तो वो यहाँ पे लिख देते हैं कि title is coming from, title is coming from app normal, root component, app component. ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे मैंने लिख दिया title is coming from app component. अब हम ना इसे नॉर्मल में कैसे कलेक्ट करेंगे, डेटा हम पास कर रहे हैं फ्रॉम पेरेंट टू चाइल्ड। तो हम जाते हैं नॉर्मल में एंड उसके टी एस फाइल में जाएंगे और यहाँ पे उसको प्राप्त करने के लिए जो भी डेटा पास हुआ है तो चाइल्ड में प्राप्त करने के लिए हम लोग एट द रेट इनपुट लिखते हैं, इनपुट डेकोरेटर। ओके, तो जैसे ही हमने यहाँ पे इनपुट लिखा तो ये इनपुट डेकोरेटर है, बट यहाँ पे इनपुट डेकोरेटर है, यहाँ पे फंक्शन होगा ये कुछ इस प्रकार से। अब हम यहाँ पे ना ये सिलेक्टेड यहाँ पे हम हम लोग लिखते हैं um, उसका वेरिएबल का नेम, तो यहाँ पे लिख देते हैं डेटा, नो टाइटल, टाइटल यहाँ पे लिखते हैं। नाउ इसको हम लोग बोल देते हैं कि ये स्ट्रिंग है, title and then string. Now यहाँ पे हम कुछ इस प्रकार से लिख देते हैं, तो अभी सही है। तो दोस्तों यहाँ पे आपने देखा कि मैं इनपुट के ज़रिए जो पेरेंट से डेटा आ रहा है उसे कलेक्ट कर रहा हूँ। तो अब हम जो हम कलेक्ट किए हैं उसको हम लोग दिखाएंगे एच टी एम एल में। तो यहाँ पे ना data bind करेंगे। तो मैं जाता हूँ एच टी एम एल में और नॉर्मल वर्ड के जगह पे मैं इसको रिमूव कर देता हूँ और या फिर यहाँ पे ना एच वन टैग लिख देते हैं, एच वन टैग। तो यहाँ पे मैं लिखूँगा H one and then within that H one हम लोग ये डबल कर्ली ब्रेसेस लिखते हैं because this is the syntax to bind the data. तो दोस्तों टाइटल जो है, जो वैल्यू आएगा, मतलब पेरेंट से जो चाइल्ड में वैल्यू आएगा उसे हम ब्राउज़र में दिखा रहे हैं। अब हम पेज को रिफ्रेश करते हैं एंड लेट्स सी. तो जैसे ही हम पेज को रिफ्रेश करेंगे तो यहाँ पे लिख रहे हैं the title is coming from app component. तो दोस्तों ये जो था ना वो चाइल्ड कंपोनेंट था, ओके, एंड uh, वो पेरेंट से आ रहा है data because of the input decorator. But दोस्तों ये जो है ना आपको समझ में नहीं आ रहा होगा यहाँ पे कि एग्जैक्टली पेरेंट कौन है, चाइल्ड कौन है। तो दोस्तों इसको डिफाइन करने के लिए हम थोड़ा सा एक सी एस एस ऐड करते हैं ताकि ये थोड़ा ये जो है लुक एंड फील में आ जाएगा। तो हम यहाँ पे अभी जो है हम इस चीज़ को पता करने के लिए कि पेरेंट है कि चाइल्ड है, मैं यहाँ पे एक डिवीजन ऐड करता हूँ। ठीक है, मैं एक डिवीजन ऐड किया एंड इस डिवीजन के अंदर इसको रैप कर देता हूँ एंड इसको फॉर्मेट कर लेता हूँ बिकॉज ये सही नहीं दिख रहा है। तो configure beaut H T M L feature मैं फॉर्मेट कर लिया, बट यहाँ पे हमें देना पड़ेगा कुछ स्टाइल। तो मैं इनलाइन सी एस एस लिख लेता हूँ, इन लाइन, हालांकि मैं एक क्लास भी लिख सकता हूँ, बट अभी के लिए बिकॉज जस्ट मुझे थोड़ा सा डिफरेंशिएट कर, डिफ्रेंशिएट करने के लिए हम यहाँ पे यूज करेंगे कि कौन सा पेरेंट है कौन सा चाइल्ड है। तो यहाँ पे दोस्तों बॉर्डर हम लोग लिखते हैं, बॉर्डर हम लिखते हैं two P X, two P X वो तो होगा सॉलिड, सॉलिड एंड then एक हम रेड कर देते हैं, कलर ऐड कर देते हैं। Let's see how it will be look like. अब हम इसको रिफ्रेश करेंगे और ये देख सकते हैं ये जो है चाइल्ड कंपोनेंट है। तो यहाँ पे ना कहीं बीच में एक चाइल्ड कंपोनेंट भी डाल सकते हैं ताकि पता चलेगा कि this is a child component. तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ child component, child component. Now दोस्तों अब इसी सिमिलर टाइप का जो स्टाइल है मैं पेरेंट में भी ऐड कर लेता हूँ ताकि आप डिस्टिंग्विश कर पाएँ कि पेरेंट कौन सा है, चाइल्ड कौन सा है। तो मैं इसे भी रैप कर देता हूँ डिवीजन के अंदर, डिवीजन के अंदर इसे मैं रैप कर देता हूँ because this is the basic syntax. And then इसके अंदर डी आई वी यहाँ पे मैं ऐड कर दिया और ये जो स्टाइल था यहाँ पर भी ऐड कर देता हूँ, बट और इसको फॉर्मेट कर देते हैं, format document, that's it. But इसके जगह पर रेड के जगह पे ना दोस्तों हम लोग दूस, कोई दूसरा कलर यूज कर लेंगे। इसको हम लोग कर देते हैं कुछ इस प्रकार से, ये येलो कर दे क्या, येलो कर देते हैं कुछ इस प्रकार से। नाउ अगर हम पेज को रिफ्रेश करेंगे तो आप यहाँ पे नोटिस करेंगे ये रिफ्रेश ऑटोमेटिकली हो रहा है। तो देखिए एक पेरेंट कंपोनेंट है बहुत बड़ा सा, उसके अंदर चाइल्ड कंपोनेंट यूज हुआ है। तो पेरेंट से हम चाइल्ड में पास किए, वो टाइटल यहाँ पे अवेलेबल हो जा रहा है। तो इस तरह से दोस्तों दोस्तों डेटा शेयर होता है from parent to child. But आप बोलेंगे ये तो सही है, बट चाइल्ड से पेरेंट को कैसे सेंड करें? कभी ऐसा भी तो हो सकता है कि हम चाइल्ड से कुछ डेटा सेंड कर रहे हैं, ओके। तो उसके लिए ना दोस्तों हम लोग आउटपुट डेकोरेटर यूज करते हैं। जैसे इनपुट डेकोरेटर था डेटा प्राप्त करने के लिए फ्रॉम पेरेंट टू चाइल्ड, और चाइल्ड से पेरेंट में भेजने के लिए हम आउटपुट डेकोरेटर यूज करेंगे। तो उसके लिए हम लोग पहले ये जो हमारा नॉर्मल कंपोनेंट है, इसको चाइल्ड कंपोनेंट जिसे हम लोग बोल रहे हैं, यहाँ पे हम लोग लिखेंगे आउटपुट, बिकॉज आउटपुट के जरिए ही तो पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे आउट डेकोरेटर आउटपुट, मैं यहाँ पे लिखता हूँ जस्ट आउटपुट, और ये ऊपर में इंपोर्ट भी हो रहा है, ध्यान दीजिएगा ये इंपोर्ट हो रहा है। अगर आप एट द सेम टाइम आप भी अगर कोड करके ट्राई कर रहे हैं तो इंपोर्ट करना मत भूलिए। कभी-कभी आईडी जो है सही से वर्क नहीं करता तो इंपोर्ट नहीं होता और एरर आ जाता है। एंड देन ये भी इसको फंक्शन जैसा कुछ लिख देते हैं ऐसा, एंड देन उसका नेम देते हैं। तो यहाँ पे लिख देते हैं सपोज डेटा एमीटर, Data emitter and is equal to new event emitter. अगर हम लोग आउटपुट डेकोरेटर के ज़रिए डेटा को पास करते हैं फ्रॉम चाइल्ड टू पेरेंट, तो ऐसा नहीं करते, उसके लिए इवेंट एमिटर यूज करते हैं। तो इवेंट एमिटर यूज करना पड़ता है, ये इसका एक बेसिक जो है ना स्ट्रक्चर है, मीन्स बेसिक सिंटैक्स है। क्योंकि जब हम लोग डेटा पास करते हैं तो कब पास करेंगे, तो वो तो पार्टिकुलर, मतलब चाइल्ड से पेरेंट में डेटा कैसे पास पास करेंगे। देखिए पेरेंट में तो हम सेलेक्टर यूज कर रहे हैं, चाइल्ड में तो पेरेंट का कोई सेलेक्टर नहीं होता। तो डेटा जब हम पास कर रहे हैं तो कोई एक इवेंट पे पास करेंगे ना कि, तो जैसे कोई क्लिक किया तो डेटा पास कर दिए, कुछ एक पार्टिकुलर इवेंट हुआ तो उस पर डेटा पास कर दिए, तो वो हम डेटा इमिट कर रहे हैं कंटिन्यूअसली, ठीक है। तो वो इस प्रकार से हम डेटा पास करते हैं। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इवेंट एमिटर के अंदर हम लोग जो डेटा पास करना चाहते हैं वो यहाँ पे पास कर सकते हैं। तो यहाँ पे इवेंट एमिटर को पहले इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे इंपोर्ट कर दिया। देन दोस्तों क्या होगा कि हम लोग जब डेटा सेंड करेंगे तो कब सेंड करेंगे, सपोज दैट बटन पे क्लिक पे करेंगे, कोई बटन क्लिक करेगा तो उस इवेंट पे करेंगे। तो उसके लिए यहाँ पे हम एक मेथड बना लेते हैं क्लिक इवेंट। तो अब हम यहाँ पे क्या करते हैं दोस्तों, ये टैब यूज करते हैं, इट्स ओके. नाउ हम हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, क्लिक क्लिक जैसे ही लिखेंगे एंड जब क्लिक होगा तो अब हम यहाँ पे इस डेटा को इमिट कर देंगे। तो वो जो हम इमिट कर रहे हैं वो फ़िलहाल टाइटल कर रहे हैं। तो टाइटल करने के बजाय हम लोग इनपुट का वैल्यू, अब एक हम लोग क्या करते हैं कि इनपुट फील्ड बनाएंगे और उसका वैल्यू भी हम लोग इमिट कर सकते हैं। ओके, बट फ़िलहाल अभी समझने के लिए दोस्तों यहाँ पे टाइटल ही इमिट कर देते हैं, मतलब जो पेरेंट से चाइल्ड में भेजा गया था उसी को इमिट कर रहे हैं। इमिट तो कर दिए, बट वहाँ पे कलेक्ट कैसे करेंगे, तो कलेक्ट करने का भी एक उपाय होता है। तो कलेक्ट करने के लिए हमको यहाँ पे कुछ लिखना पड़ता है दोस्तों। तो हम आ जाते हैं पेरेंट कंपोनेंट में, और पेरेंट कंपोनेंट में कलेक्ट करने के लिए जैसे मैंने ये टाइटल सेंड किया, ठीक है, ये टाइटल हमने सेंड किया। अब हम रिसीव कैसे करेंगे, तो रिसीव करने के लिए अब हमने एक एक इमीटर बनाया था जिसका नेम था डेटा इमीटर।
तो डेटा इमिटर ही यूज करेंगे, यही नेम, जो नेम से आप आउट डेकोरेटर बनाते हैं। जैसे इनपुट कंडीशन, इनपुट के कंडीशन में क्या था, जिस नेम से आपने पास किया था वही नेम यूज करना पड़ा। तो आउटपुट डेकोरेटर में जिस नेम से आप रिसीव करना चाहते हैं वही नेम यूज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्योंकि ये इवेंट की तरह है, बिकॉज डेटा वहाँ से आएगा, जब वहाँ से डेटा वो सेंड किया जाएगा तो मतलब वो कभी भी सेंड कर सकता है, लॉजिक के अकॉर्डिंग कंटिन्यूसली डेटा सेंड होता रहेगा। तो इसको बोलते हैं इवेंट बाइंडिंग। तो यहाँ पे देख सकते हैं मैंने यहाँ पे ब्रैकेट यूज किया, स्मॉल ब्रैकेट, इसको बोलते हैं इवेंट बाइंडिंग। डेटा तो आया, उसको कलेक्ट करेंगे इस फंक्शन के माध्यम से, एक मेथड के माध्यम से। तो मैं लिख देता हूँ यहाँ पे कलेक्ट डेटा, कलेक्ट डेटा में लिख देता हूँ और इसके अंदर मैं डाल दूंगा इवेंट, बिकॉज जो डेटा आ रहा है वो इवेंट टाइप का है। तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ इवेंट, दैट्स इट. अब दोस्तों क्या होगा कि डेटा आ रहा है उसको कलेक्ट तो कर रहे हैं, बट ये मेथड तो अभी लिखा नहीं गया है ना एच टी एम एल में, ऐप कंपोनेंट और एच टी एम एल में। तो मैं यहाँ पे वो भी लिख देता हूँ एंड देन इसको हम करेंगे कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पे मैं कंसोल लॉग कर देता हूँ। कंसोल लॉग करने के बजाय जो डेटा आया उसे हम पेरेंट में ही दिखा देते हैं, तो ये ज़्यादा सही होगा। कंसोल भी कर सकते हैं, तो मैं यहाँ पे कंसोल कर देता हूँ। और डेटा को वहाँ पे दिखाने के लिए ये टाइटल है, मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ, इसको फ़िलहाल रिमूव कर देते हैं। मैं एक वेरिएबल बनाता हूँ, ऑब्वियस सी बात है जो डेटा हम कलेक्ट करेंगे वो यहाँ से ये वेरिएबल के थ्रू ही डेटा करेक्ट कलेक्ट करेंगे। तो यहाँ पे लिख देते हैं डेटा एंड एक वेरिएबल बना लेते हैं जिसको बोल देंगे this dot collected data is equal to data. तो जो डेटा आया इसके अंदर, इस वेरिएबल के अंदर कलेक्ट कर रहे हैं, तो इसको डिक्लेयर कर देते हैं प्रॉपर्टी। नाउ ये क्या बोल रहा है कि ये टाइप, जो डेटा का टाइप है वो एनी होना चाहिए। हालांकि मुझे पता है कि मैं स्ट्रिंग भेज रहा हूँ, तो यहाँ पे स्ट्रिंग भी लिख सकते हैं। Let's write a string, string and ऊपर में भी क्योंकि डेटा जो आया है वो स्ट्रिंग फॉर्मेट में आया है, तो यहाँ पे स्ट्रिंग लिख देते हैं।
तो ये कुछ यहाँ पे एरर आ रहा था दोस्तों, तो यहाँ पे उसका वैल्यू फ़िलहाल नल दे देते हैं बिकॉज इनिशियलाइज तो करना पड़ेगा। तो जो डेटा आ रहा है, ओके, वो डेटा को हम कुछ इस प्रकार से दिखा सकते हैं। नाउ अब हम लोग क्या करेंगे, डेटा तो आ गया कलेक्टेड डेटा, अब हम लोग पेरेंट में उसे कहीं रेंडर करवाते हैं। तो हम लोग यहाँ पे लिख दे लिख सकते हैं कि हम यहाँ पे एच वन टैग ही लिख देते हैं। H one tag, H one tag में हम लोग कर्ली ब्रेसेस यूज करके data bind कर देते हैं और उसका वैल्यू था हमारा ये collected data, that's it. Now जो भी डेटा वहाँ से आएगा बैकएंड से, आई मीन चाइल्ड से, अब यहाँ पे शो करा सकते हैं। दोस्तों जब भी बटन क्लिक होगा तब डेटा आएगा, हम कोई दूसरा डेटा भी भेज सकते हैं, तो जो भी डेटा भेजेंगे वो कंटिन्यूअसली यहाँ पे आता रहेगा। अब हम लोग पेज को रिफ्रेश करते हैं एंड लेट्स सी. तो पेज को रिफ्रेश तो कर दिए बट वो क्लिक इवेंट तो मैंने लिखा ही नहीं था, तो डेटा तो इमिट ही नहीं हुआ। उसके लिए जो है क्लिक इवेंट लिखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे इसी के जगह पे एक बटन बना लेता हूँ, बस बहुत ही छोटा सा बटन रहेगा, इनपुट टाइप बटन एंड उसका वैल्यू लिख देते हैं click, click me, something like that. और मैं यहाँ पे एक फंक्शन, एक इवेंट, क्लिक इवेंट जो है फायर करवा देता हूँ। जब क्लिक होगा तो हमारा एक फंक्शन कॉल होगा और उस फंक्शन का नेम है, हम लोग ये जो काम कर रहे हैं ये नॉर्मल के अंदर कर रहे हैं, मीन्स चाइल्ड कंपोनेंट के अंदर। तो ये जो फंक्शन का नेम है हमारा वो क्लिक ही है, ठीक है, तो इसको क्लिक ही दे देते हैं यहाँ पे कुछ इस प्रकार से, ये फंक्शन कॉल हो जाएगा। जब ये फंक्शन कॉल होगा, मैं फिर से फ्लो बता देता हूँ। चाइल्ड कंपोनेंट में एक बटन है जिसको हम क्लिक करेंगे और क्लिक करने के बाद हमारा जो टीएस का फाइल है वो क्या करेगा, डेटा को इमिट करेगा। क्या डेटा इमिट करेगा, वो होगा टाइटल। और टाइटल क्या होगा, वो टाइटल जो पेरेंट से आया है, क्योंकि इनिशियली तो नल रहेगा इसके पास, बट वो पेरेंट से जो चाइल्ड पेरेंट से जो डेटा आएगा वो यहाँ पे हम इमिट करेंगे। तब तक डेटा आ चुका होगा क्योंकि क्लिक तो बाद में करेंगे, बट उसके लिए हम लोग आउटपुट डेकोरेटर यूज किए हुए हैं, उसका इंस्टेंस है, आउटपुट डेकोरेटर यूज किए हुए हैं और उसका नेम डाल दिए हैं डेटा इमिटर, एंड ये नेम मैच होना चाहिए पेरेंट कंपोनेंट पे, ठीक है। पेरेंट कंपोनेंट पे जो हम लोग यूज कर रहे हैं उसे मैच होना चाहिए, और ये इंस्टेंस है इवेंट एमिटर का, बिकॉज इवेंट हम लोग सेंड कर रहे हैं। मतलब सोचिए कि चाइल्ड से पेरेंट में अगर डेटा अगर सेंड कर रहे हैं तो वो इवेंट के जरिए ही सेंड कर सकते हैं, बिकॉज यही एकमात्र उपाय है हमारे पास। ओके, नाउ अगर पेरेंट से चाइल्ड में कर रहे हैं तो, तो, तो बहुत आसान है, because of the event binding. Event binding में क्या होगा, वेरिएबल का वैल्यू चेंज होगा, डेटा जो है फ्लो हो जाएगा from T S to component, और कंपोनेंट में क्योंकि हम लोड कर रहे हैं चाइल्ड कंपोनेंट, तो वो चाइल्ड कंपोनेंट के पास चला जाएगा। तो यहाँ पे नोटिस कर रहे हैं इट्स एब्सोल्युटली फाइन। अब हमारा वर्क करेगा। अब हम लोग क्या करेंगे, पेज को रिफ्रेश करते हैं। पेज को रिफ्रेश किए, ये एक बटन है। अब दोस्तों इसको थोड़ा सा छोटा कर देते हैं और मैं जैसे क्लिक मी पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे कुछ आना चाहिए। देखिए title is coming from app component. जो मैंने टाइटल, um, सेंड किया था फ्रॉम पेरेंट टू चाइल्ड, वही चाइल्ड ने फिर से वापस से सेंड कर दिया। तो आई होप कि आपको समझ में आ गया कि कैसे, अ, डेटा फ्लो होता है from parent to child and child to parent. दोस्तों, अ, मल्टीपल कंपोनेंट अगर यूज करते हैं तो उनके बीच में कई बार क्या होता है कि रिलेशनशिप होता है, पेरेंट टू चाइल्ड होता है, बट कई बार ना, अम, जो है कोई रिलेशन नहीं होता। बट दोस्तों बहुत से उपाय हैं, there are the several way to, um, send the data from any component. Okay, तो डेटा को शेयर बड़े आसानी से कर सकते हैं। ऐसा ज़रूरी नहीं कि रिलेशनशिप रहेगा तभी कर सकते हैं, रिलेशनशिप नहीं भी है तब भी कर सकते हैं। तो एक तो उपाय ये हो गया कि जब सपोज दैट रिलेशनशिप है तो इस प्रकार से करेंगे, आ, तो इनपुट डेकोरेटर यूज करके डेटा को शेयर करेंगे from parent to child, and output decorator and event emitter, output decorator with event emitter हम लोग डेटा शेयर करेंगे, मीन्स डेटा इमिट करेंगे from child to parent. Then क्या होता है कि, अम, जैसे दो कंपोनेंट है and they both are used means as a sibling, means दोनों ही, मान लीजिए कि दो कंपोनेंट है, एक पेरेंट कंपोनेंट में दोनों कंपोनेंट यूज हुए हैं, तो इस कंडीशन में भी दोस्तों हम लोग मीन्स, um, या फिर मल्टीपल कंपोनेंट है और across the component data share करना चाहते हैं तो हम लोग सर्विसेज भी यूज कर सकते हैं। ओके, तो सर्विसेज यूज करेंगे और सर्विसेज के पास एक ऑप्शन होता है ना सिंगलटन सर्विस का। वो क्या करता है दोस्तों, सिंगलटन नाम से ही जिस पता चल रहा है उसका एक ही इंस्टेंस होता है, तो एक ही स्टेट शेयर होता है।
तो अगर मान लीजिए कि डेटा शेयर करना चाहते हैं within the component, I mean across the component, in the multiple component, एक सर्विस बनाएंगे और इंजेक्ट कर देंगे वही सर्विस को दो जगह पे। तो सपोज एट उसको रूट कम रूट मॉड्यूल के अंदर प्रोवाइडर के सेक्शन में सर्विस पहले डिक्लेयर करेंगे। उसके बाद क्या करेंगे कि जिस जिस कंपोनेंट में डेटा शेयर करना चाहते हैं उस कंपोनेंट में इंजेक्ट करेंगे और इंजेक्ट करके डेटा किसी एक में एक से वेरिएबल के वैल्यू को चेंज किए, मीन्स सर्विस के वेरिएबल के वैल्यू को, और किसी दूसरे में भी उसका वैल्यू प्राप्त कर सकते हैं। एक तो ये उपाय है। दूसरा R X J S and behavioural subject, means R X J subject और बिहेवियरल सब्जेक्ट। इसमें क्या होता है दोस्तों, किसी भी कंपोनेंट में डेटा शेयर कर सकते हैं। ओके, वो कैसे होता है, बिहेवियरल सब्जेक्ट में क्या होता है कि मान लीजिए कि डेटा इमिट करता है, means over period of time data emit कर सकते हैं आप। तो डेटा तो शेयर कर रहे हैं, मीन्स एक बिहेवियरल सब्जेक्ट का एक बिहेवियरल सब्जेक्ट का एक वेरिएबल क्रिएट किए एंड ऑब्जर्वेबल जिसको बोलते हैं, और उस ऑब्जर्वेबल को कोई सब्सक्राइब करेगा। तो मान लीजिए कि 10 कंपोनेंट है और 10 कंपोनेंट ने उसको सब्सक्राइब करके रखा है, और कहीं भी किसी भी कंपोनेंट से अगर वेरिएबल के वैल्यू को अगर हम चेंज करेंगे, मीन्स डेटा को, मीन्स ऑब्जर्वेबल के जो ऑब्जेक्ट है उसमें डेटा को इमिट करेंगे, तो तो सारे कंपोनेंट को डेटा प्राप्त हो जाएंगे because of the behavioural subject. उसके पास एक फैसिलिटी है ब्रॉडकास्ट करने की, तो वो जो है एक टाइप का ब्रॉडकास्ट हो जाएगा और सारे कंपोनेंट जितने भी कंपोनेंट हैं उसमें डेटा प्राप्त हो जाएगा। जैसे इवेंट, जैसे इसमें कैसे प्राप्त हुआ, इवेंट एमिटर यूज करके output decorator with event emitter child to parent में पास कर दिए। उसी टाइप से हम लोग अक्रॉस द होल कंपोनेंट और मे बी जहाँ भी बिहेवियरल सब्जेक्ट यूज करना चाहते हैं हर जगह वो डेटा मौजूद हो जाएगा। तो एक तो ये उपाय है। तो मैंने क्या बताया कि जब रिलेशनशिप होगा, दूसरा कि अगर मान लीजिए सिबलिंग कंपोनेंट है तो फिर डेटा शेयर करने का उपाय बताया कि सर्विसेज के इंस्टेंस के जरिए हो जाता है बिकॉज वो सिंगलटन होता है। तीसरा R X J subjects and behavioural subject. And जो चौथा दोस्तों होता है वो हो गया कि हम लोग राउट भी तो यूज करते हैं, तो राउट के माध्यम से हम लोग पैरामीटर या क्वेरी पैरामीटर यूज करके भी जो है डेटा को शेयर कर सकते हैं। ओके, तो राउटिंग के माध्यम से भी कर सकते हैं, बट उसके लिए ना दोस्तों हमको वो नेविगेट करना पड़ेगा।
यूजिंग द पाथ और राउट। और अगला उपाय है N G R X. N G R X में भी दोस्तों आ, कोई भी कंपोनेंट में भी हम लोग डेटा शेयर कर सकते हैं। और ये थोड़ा सा ना N G R X is a बहुत ही कम्प्लेक्स स्टेट मैनेजमेंट का एक टूल है, ये डिफरेंट एक लाइब्रेरी है एन जी आर एक्स। वो स्टेट मैनेज कर सकते हैं। सपोज that जैसे मैंने आपको बताया था कि दस डिफरेंट कंपोनेंट हैं और दस डिफरेंट कंपोनेंट में डेटा शेयर करना है तो बिहेवियरल सब्जेक्ट यूज करेंगे और कहीं एक जगह से डेटा चेंज हुआ तो हर जगह ब्रॉडकास्ट हो जाएगा। अगर हम लोग सर्विस यूज कर रहे हैं तो किसी एक जगह से अगर डेटा चेंज हुआ तो वो पता नहीं चलेगा कि किसने डेटा चेंज किया। वो ट्रैक करना बहुत मुश्किल होता है, मतलब यूज़र के स्टेट को, मीन्स वो जो उसका वेरिएबल का वैल्यू अब तो चेंज हो चुका है, तो पहले क्या था वो तो पता भी नहीं चलेगा, तो उसका स्टेट कैसे कैसे मैनेज होगा। तो उसके लिए एक होल डिफरेंट टूल आ गया है दोस्तों, मीन्स टूल मौजूद है, हम लोग वो यूज करते हैं स्टेट मैनेज करने के लिए और ये बहुत ही पावरफुल होता है। तो पहले वाला स्टेट भी पता कर सकते हैं कि एक वेरिएबल है उसका पहले वैल्यू क्या था और अभी क्या हो गया। ऑब्जर्वेबल में तो हो जाता है, ऑब्जर्वेबल में भी पहले का वैल्यू हम लोग प्राप्त कर सकते हैं, बट यहाँ भी कर सकते हैं। मीन्स बिहेवियरल सब्जेक्ट सब्जेक्ट जो ऑब्जर्वेबल होता है बेसिकली वो तो Angular का इनबिल्ड है स्टेट मैनेज मैनेज करने के लिए। अगर स्मॉल एंड मीडियम टाइप का अगर प्रोजेक्ट है तो इसमें स्टेट मैनेज तो बड़े आसानी से होता है using the R X J S, using the using the behavioural subject और मे बी ऑब्जर्वेबल। बट बहुत बड़े एप्लीकेशन में हम लोग एन जी आर एक्स को डिफरेंट टूल यूज करते हैं इस पर्पज़ के लिए। और एक और दोस्त होता है जो कि वो भी बहुत पॉपुलर है, वो है व्यू चाइल्ड और कंटेंट चाइल्ड, जिसमें हम लोग पेरेंट टू चाइल्ड और चाइल्ड टू पेरेंट दोनों ही केसेस में हम लोग कर सकते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं करना होता है, बस हम लोग व्यू चाइल्ड डेकोरेटर यूज करते हैं या फिर कंटेंट चाइल्ड डेकोरेटर यूज करते हैं। तो दोस्तों चाइल्ड कंपोनेंट में हमको ज़्यादा व्यू चाइल्ड यूज करके ज़्यादा कुछ करना नहीं होता है। तो व्यू चाइल्ड अगर यूज करेंगे तो कुछ इस प्रकार से करेंगे। Suppose that let's let's do it in app component. Okay, यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे कि व्यू चाइल्ड यूज करते हैं, तो जस्ट यहाँ पे at the rate decorator view child, view child, and ये जो व्यू चाइल्ड है दोस्तों ये कंपोनेंट है, चाइल्ड कंपोनेंट। तो यहाँ पे हम लोग नॉर्मल कंपोनेंट डाल देते हैं, नॉर्मल कंपोनेंट, एंड uh, यहाँ पे हम लोग लिख एक नाम दे देते हैं, उसका नाम तो देना पड़ेगा, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ चाइल्ड कंपोनेंट, चाइल्ड कॉम्प लिख देता हूँ।
कुछ इस प्रकार से। एंड uh, बस ये डिक्लेरेशन तो हो गया, बट यहाँ पे ये क्या बोल रहा है, ये बोल रहा है कि प्रॉपर्टी चाइल्ड कंपोनेंट है नो इनिशियलाइजर, ये इनिशियलाइज नहीं किया गया है, तो आइदर इसे एन जी ऑन इनिट या फिर कंस्ट्रक्टर में इनिशियलाइज करना पड़ेगा। तो कुछ इस प्रकार से दोस्तों, अगर चाइल्ड से आ, कुछ भी अगर प्राप्त करना चाहते हैं पेरेंट में तो व्यू चाइल्ड भी यूज कर सकते हैं। व्यू चाइल्ड के ज़रिए आप मोस्ट ऑफ द चीज़ें एक्सेस, उसके मोस्ट ऑफ द प्रॉपर्टी भी एक्सेस कर सकते हैं। तो जैसे चाइल्ड कंपोनेंट में प्रॉपर्टी होगा, मेथड होगा, उसको भी एक्सेस कर सकते हैं। मतलब ये कि चाइल्ड कंपोनेंट में के कुछ कोई भी प्रॉपर्टी एंड मेथड को आप यूज कर सकते हैं। अब अगेन सारे को नहीं यूज कर सकते क्योंकि कई बार क्या होता है कि प्राइवेट होते हैं, प्रोटेक्टेड होते हैं, ओके, पब्लिक होते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग डिपेंड करता है। बट आप, आप जो है ऐसे यूज करके व्यू चाइल्ड यूज करके आप मोस्ट ऑफ द थिंग आप बड़े आसानी से यूज कर सकते हैं। अदरवाइज जो आउटपुट डेकोरेटर यूज कर रहे थे डेटा सेंड करने के लिए फ्रॉम चाइल्ड टू पेरेंट, उस कंडीशन में आप कुछ एक पार्टिकुलर डेटा ही सेंड कर रहे थे। बट यहाँ पे दोस्तों मोस्ट ऑफ द प्रॉपर्टी और आप जो है पूरे चाइल्ड कंपोनेंट का ही एक्सेस दे रहे हैं। तो डेटा प्राप्त करने के लिए यहाँ पे हम लिखते हैं N G after view init, क्योंकि हम लोग चाइल्ड कंपोनेंट को एक्सेस करना चाहते हैं, तो यहाँ पे लिखते हैं N G after after view init and इसके अंदर, अब इसके, इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, डेटा को रिसीव भी करेंगे। तो हम यहाँ पे कंसोल करके देख रहे हैं चाइल्ड कंपोनेंट में क्या-क्या आ रहा है N G after view init में। और दोस्तों ये एरर है जो कि अभी हम फिक्स करेंगे थोड़ी देर में। नाउ ये यहाँ पे देख सकते हैं, but N G after view init को डिक्लेयर भी करना पड़ेगा इंपोर्ट सेक्शन में, यहाँ पे इम्प्लीमेंट, तो इस जगह पे हम लोग लिखेंगे इम्प्लीमेंट, इम्प्लीमेंट और इस प्रकार से इसे ऊपर में डिक्लेयर भी करना पड़ेगा, तो इंपोर्ट करना पड़ेगा, तो इंपोर्ट कर लिए ऐसे। और इसको इन, कहीं क्यों ना यहीं पे इनिशियलाइज कर दिया जाए, तो इनिशियलाइज यहाँ पे नल करके कर सकते हैं, नहीं, नल करके यहाँ पे नहीं कर सकते, बिकॉज ये फिर बोलेगा कि ये तो इसका टाइप तो चाइल्ड नॉर्मल कंपोनेंट होना चाहिए। तो इसे हम लोग कंस्ट्रक्टर में सेट कर देते हैं क्विकली। तो मैं यहाँ पे कंस्ट्रक्टर जो कि बाय डिफ़ॉल्ट ये मेथड होता है किसी भी क्लास का, बाय डिफ़ॉल्ट ऐसा ही होता है। ओके, कुछ इस प्रकार से। नाउ इसको इनिशियलाइज भी करना पड़ेगा, तो इसको इनिशियलाइज करने के लिए हम लोग करते हैं दिस यूज करना पड़ेगा यहाँ पे। तो डेट्स वाई यहाँ पे लिखते हैं this dot and then नाम रहेगा आफ्टर नो, कुछ रिप्लेस हो गया है तो क्विकली मैं यहाँ पे चाइल्ड कंपोनेंट यहाँ पे लिखेंगे this dot child component is equal to new normal component, that's it. मैं इसको यहाँ पे फॉर्मेट करता हूँ। अभी भी एरर नहीं गया है बट मैं अभी चेक करूँगा वाई। ये बोल रहा है null is not assignable. Okay, इसको हम यहाँ पे रिमूव कर देते हैं। अब यस, तो अब दोस्तों ये हमारा सक्सेसफुली, अम, ये काम हो चुका है। नाउ अब हम लोग पेज ये लोड हो चुका है और अभी हम कंसोल में चेक करेंगे बिकॉज कंसोल में हम लोगों ने प्रिंट किया था। तो let's open the console, inspect element. क्योंकि ये ब्राउज़र क्रैश हो चुका है तो मैं इसे दोबारा से ओपन करता हूँ ब्राउज़र में। ओके, तो दस जस्ट मैं एक ब्राउज़र ओपन कर लेता हूँ and then we will open this one and मैं यहाँ पे इंस्पेक्ट एलिमेंट करूँगा बिकॉज मुझे पता है कभी जब ये क्रैश हो जाता है, कुछ इंस्पेक्ट एलिमेंट नहीं होता। तो दोस्तों यहाँ पे नोटिस कर रहे होंगे कि मैंने वहाँ पे जो कंसोल किया था वो कंसोल हो चुका है और नॉर्मल कंपोनेंट के अंदर उसके अंदर टाइटल से लेके उसके method and property everything is accessible है। मतलब आप जो है चाइल्ड कंपोनेंट का एक प्रॉपर्टी छोड़िए, उसके अंदर जो कुछ भी लिखा हुआ है मेथड एंड प्रॉपर्टी एवरीथिंग आप यूज कर सकते हैं। तो this is the, uh, this is a child component, okay, this is a view child, this is the power of view child, uh, view child. Now यहाँ पे N G after view init, uh, N G after view init, आप सोच रहे होंगे कि क्यों मैं इसमें ऐसा किया हूँ, बिकॉज मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो नॉर्मल कंपोनेंट है वो भी पूरी तरह से रेंडर हो जाए, ठीक है। तो दोस्तों जब पूरी तरह से व्यू रेडी हो जाता है, और व्यू रेडी तो हो जाता है, व्यू मीन्स डैम में, डॉम में मैनिपुलेशन एंड रेंडरिंग तो हो जाता है इंक्लूडिंग द चाइल्ड कंपोनेंट। आपको याद होगा कि मैंने यहाँ पे चाइल्ड कंपोनेंट यूज किया था, ये रहा चाइल्ड कंपोनेंट जो कि है नॉर्मल ऐप नॉर्मल। तो ये भी पूरी पूरी तरह से मीन्स इसका भी तो लाइफ साइकिल होता है ना, उसका भी इनिशियलाइज होगा एंड then इसके अंदर भी चाइल्ड कंपोनेंट, इसके भी अपने चाइल्ड कंपोनेंट हो सकते हैं। या फिर कई बार क्या होता है हम लोग कुछ प्रोजेक्ट करते हैं, जैसे इसके अंदर कुछ लिख दिया, ठीक है, इसके अंदर कुछ लिख देते हैं कि सेंड, यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं, कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे, तो project, data project, content project, तो हम कंटेंट को यहाँ पे भेज सकते हैं। इसको जब हम भेजेंगे तो फिर वहाँ पे प्राप्त करना पड़ेगा, तो वो भी एक लाइफ साइकिल का ही पार्ट है। ये डेटा जब वहाँ पे आएगा तो एक इवेंट फायर होगा। जब जब दोस्तों हमारे पास जो भी कंपोनेंट हैं, चाइल्ड कंपोनेंट है, जब वो रेंडर हो जाएंगे तो उसमें दो लाइफ साइकिल हो जाता है। एक होगा कि जब स्टार्ट होगा और दूसरा रेंडरिंग कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो इस टाइप के दोस्तों लाइफ साइकिल हुक होते हैं। तो मैं क्या किया कि जब पूरी तरह से रेंडर हो जाएगा तब जाकर हमको डेटा चाहिए, तो N G after view init, इसीलिए N G after view init में मैं कंसोल किया और कंसोल में पूरा नॉर्मल कंपोनेंट, पूरा कंपोनेंट का प्रॉपर्टी एंड मेथड एवरीथिंग आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो I hope कि आपको समझ में आ गया और वीडियो ये काफ़ी लंबा हो चुका है। तो मैं जो है नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों बहुत इंटरेस्टिंग नेक्स्ट पार्ट को लेकर आऊँगा। तो thank you for watching this video, have a nice day.